के देवाओं हिंदी बोलना मेरे लिए थोड़ा ज्यादा आसान है मैं आपसे हिंदी बात करूँगा मेरे हिंदी आपको बराबर समझ में आएगी बहुत आसान और सरन हिंदी बोलेगा तो 1930 के साल में लाहूर नाम के शहर में एक बहुत बड़ा संभिलन हुआ था लाहूर उस समय भारत का हिस्सा था तो संभिलन में एक प्रस्ताव पारित किया गया था जिसमें पूर स्वराजी की मां की गया थी उस पूर स्वराजी के प्रस्ताव में ये कहा गया था कि जब भारत आजाद हो जाएगा अंग्रेजों की गुलामी से तो भारत देश में वो सारी समस्याई नहीं होगी जो अंग्रेजों के कारण है जैसे गरी भी नहीं होगी, भूपमरा नहीं होगा, बेकारी नहीं होगी भारत देश में मारा मारी नहीं होगी, सब चैन और शांती से रहेंगे इंदुस्तान के हर व्यक्ति को सम्मान मिलेगा, हर व्यक्ति को जीवन जीने का लिकार मिलेगा अंग्रेजों ने जो नियम काईदे कानून बनाए हैं भारत का शोशन करने के लिए उस सब नियम काईदे कानून समाप्त हो जाएंगे अंग्रेजों के बनाई गई पूरे के पूरे हमारे देश के तंत्र बदल जाएंगे कानून व्यवस्था बदलेगी, नाय पद्धिती बदलेगी, सिक्षा पद्धिती बदलेगी ऐसी बहुत सारी बातें 1930 के लाहोर कांग्रेस के अधिवेशन में कही गई थी आप जानते हैं कि लाहोर के कांग्रेस अधिवेशन से थोड़ा दिन पहले भगत सींग ने जेल में रहते हुए अपने कुछ मित्रों के नाम एक संदेश भेजा था उसकी फासी से लगबग एक सब्ताह पूरू और भगत सींग का जो संदेश उसके मित्रों के नाम गया उसमें भी उसने यही लिखा कि मैं मानता हूँ कि देश के आज़ादी के लिए शहीद होने वाला हर करांतिकारी एक सपना लेके मर रहा है और वो सपना ये है कि इन दिन भारत आज़ाद होगा अंग्रेजों की हुलामी से और अंग्रेजों के कारण हमारे देश को जितनी दुख और यातनाएं मिली है वो सारे दुख और यातनाओं से भारत को मुक्ती मिल जाएगी आज़ादी आएगी इसी तरह की बात 1941 में सुभाषण रबोस ने कही थी जब वो आज़ाद हिंद खौच की भर्ती कर रहे थे और हिंदुस्तान के लोगों के लिए और हिंदुस्तान से बाहर रहने वाले हिंदुस्तानियों के लिए एक प्रेरणा शुरूत का काम कर रहे थे तब उन्होंने भी 1941 के अपने बाशन में जो उन्होंने रंगून से दिया था ये कहा कि भारत जब आजाद होगा तो भारत में अंग्रेजियत चला जाएगा अंग्रेजियत चली जाएगी और भारत में भारतियता के आधार पर एक ऐसा तंत्र बनेगा जिसमें हर व्यक्ति को सम्मान जिनक जीवन बिताने का, हर व्यक्ति को अपने धर्म की आजादी लगने का, हर व्यक्ति को व्यवसाय की आजादी का, हर व्यक्ति को अपने आपको आगे बढ़ाने का मौका गरीबी भुक्मरी बेकारी से सारा देश मुक्त हो जाएगा ऐसी ही कलपना सुभाश्चंद्र भोस की भी थे मात्मा गांदी ने भी यही कहा था अब हमारे देश के सभी करांतिकारियों के मुझे अगर आप देखें तो ऐसी ही बाते निकली कि आज़ादी मिलने के बाद का भारत जो होगा वो एक ऐसा भारत होगा जिसकी कलपना उन सब के मन में लगबग एक जैसी थी बले वो हिंसा के रास्ते से आज़ादी लाने की कोशिश कर रहे थे या अहिंसा के रास्ते से आज़ादी लाने की कोशिश कर रहे थे आप जानते हैं हमारे देश में क्रांतिकारियों के दो समू थे क्रांतिकारियों का एक समू था जो हिंसा को बहुत बड़ा हतियार मानता था और क्रांतिकारियों का एक समू था जो अहिंसा को बहुत बड़ा हतियार मानता था लेकिन दोनों ही क्रांटिकारी वो अहिंसा को मानने वाले हों या हिंसा को मानने वाले हों सपना दोनों का एक ही था आज़ादी के बाद का भारत कैसा होगा अब आप देखें कि जिन क्रांटिकारी ने भारत की आज़ादी के लिए बनेदान दिया उन में से हम कुछ नाम जानते हैं, भरत सींग, उदम सींग, चत्रशेकर आजाद, खुदीरांबोस, आत्याटोपे, लेकिन ये जो थोड़े से नाम हम जानते हैं, ये इतने ही नहीं के, भारत देश में जो दस्तावेज उपलब्द हैं आजादी के समय के, वो सारे के सारे द बदाते हैं, कि आजादी की रड़ाई में, 1857 से लेकर 1947 के बीच में, 6,40,000 करांटिकारियों ने शहादत दी, 6,40,000 करांटिकारी हमारे देश के फासी के फंदेफन जूले, अंग्रेजों की गोली खाकर मरे, अंग्रेजों की काले पानी की सजा के दौरान मरे, या अंग्र करांटिकारी के बलेदान का इतिहास नहीं है भारत का, दुनिया में बहुत कम देश हैं जो भारत जैसे हैं, जिनकी आजादी के इतिहास में, लागों करांटिकारियों का बलेदान हो, एक देश जो हमसे बहुत बाद में आजाद हुआ और लंग्रेजों का गुलाम रहा, दक्षुनी अफरीका के आजादी का इतिहास अभी थोड़े दिन पहले में पढ़ रहा था नेलसल मंडेला महा के बहुत बड़े इतिहास पुरुश है जो आज भी जीवित है नेल्सन मंडेला से पहले चार सो साड़े चार सो साल पहले लक्षणी अफरीका की आज़ादी का संग्राम शुरू हुआ और साड़े चार सो साल के आज़ादी के संग्राम में लगवग धाई से पौने तीन लाख अफरीकी रोमों का बलिदान हुआ है अब साड़े चार सो साल की गुरामी में धाई से पौने तीन लाख रोमों का बलिदान दक्षिणी अफ्रीका में हुआ और लगवग धाई सो साल की गुरामी में हिंदुस्तान में छे लाग चारीस अदार क्रांतिकारियों का बलिदान हुआ तो भारत जैसे देश दुनिया में कम मिलेगे जहां पर इतने सारे क्रांतिकारियों ने एक साथ बलिदान किया हो और जिन क्रांतिकारियों ने भारत के लिए बलिदान किया वो अलग अलग माननेताओं के थे, अलग अलग संप्रदाओं के थे सभी के सभी क्रांधिकारी एक ही मानिता के नहीं थे एक ही संप्रदाई के दिने ये देखने की एक मिशेश बात है कि अलग-अलग संप्रदाई के होते हुए अलग-अलग मानिताओं के होते हुए भी क्रांधिकारी उन्हें भारत की आजादी के लिए मन में वही जजबा था जो दूसरे किसी के मैंने में होता है और उन सब का एक ही सपना था कि ऐसा भारत होगा महान भारत होगा, सोगे की चुड़िया भारत होगा वगरा वगरा लेकिन आज आज़ादी के 55 साल उड़े हुए है 56 साल शुरू हो चुका है हम देखें तो भारत की तस्वीर क्या है भारत सरकार के आगरों के अरुसार जिसमें मैं मेरी तरफ से नहीं कुछ दोड़ना चाहता भारत सरकार खुद कहती है कि आज़ादी के 55 साल के बाद हमने जो विकास किया है वो कहां तक पहुँचा है हमारा विकास यहां पहुचा है कि 105 करोड की हमारी कुल जन संच्या है या हमारी कुल बस्ती है और इसे 105 करोड की बस्ती में लगब 44 करोड लोग ऐसे हैं जिनकों दो समय खाने के लिए रोटी नहीं मिल सकती इन 44 करोड लोगों की गरीवी का अंदाज़ा अगर आप लगाना चाहें तो सरकार के आपरों के अनुसाद एक दिवस में जिनको खर्च करने के लिए 5 रुपिया भी नहीं मिलता ऐसे लोगों की संख्या वारत देश को लगवग 15 करोड है एक दिवस में जिनको खर्च करने के लिए 1 रुपिया भी नहीं मिलता उनकी संख्या लगवग 10 करोड है और एक दिवस में जिनको खर्च करने के लिए 50 पैसा भी उकलब नहीं है उनकी संख्या इस भारत में इस समय 5 करोड इतुनी महेंशर गरीबी में हमारे देश बिन लोग रहते हैं 40 करोड लोग तो गरीबी के एखा के नीचे हैं अत्यम्त करीबी में हैं और 44 करोड से थोड़ा उवर और 60 करोड के आसपास लोग ऐसे हैं जो कुछ समय के लिए ठीक थाक भोजन कर पाते हैं लेकिन उनके जीवन में निश्चित का कुछ भी नहीं है, आज भोजन किया कल मिलेगा के नहीं, कल किया तो परसों मिलेगा के नहीं, परसों किया तो आठ दिन बार मिलेगा के नहीं, एक महीने लगाता है भोजन मिल गया तो अगले महीने मिलेगा के नहीं, उनके साथ जीवन में इसी तरह की तन्वार लटक की रहते हैं। आज़ादी के बाद हमारे देश में बहुत प्रगती हुई है और उसके एक दूसरे मानत के रूप में आपसे जो कहना चाहता हूँ ये कि भारत देश में इस समय रगभग 20 करोड दोग हैं जिनको करने के लिए काम चाहिए लेकिन उनके दुम हाथ बिकार कुछ भी उनके पास रोज़गाई हैं। ये 20 करोड दोग जिनको काम चाहिए हाथों में करने के लिए उनकी उमर 18 वरस से लेटर और 60 वरस के बीच की है। आप जानते हैं कि 18 वरस का जवान लड़का या लड़की काम करने के लायब माना जाता है और 60 वरस में आपनी हिंदुस्तान में रेटायर माना जाता है जरकानी आपनों के लिए साथ वरस से 60 वरस के बीच में 20 करोड को गैसे हैं आपनों कुछ भी काम नहीं है लेकिन उनको काम की बेहद धरकार है बेहद जरूरत है यह हमारी आज़ादी के बाद के विकास के पहमानों मैं यह इसलिए एक माईती जो आप से में शेयर करना चाहता हम वो यह कि आज़ादी के साल में 1947 में जब हम दुनिया के तमाम दूसरे देशों के सामने कंदे से कंदा मिला कर या आँख से आँख मिला कर देखने की ताकत नहीं रख पिर थे तब और आज जब 2002 में हम आ गए हैं जब हमारे देश में लाकों लाकों गाड़ियां चलती हैं सड़क पर हजारों फुनाई ओवर बन गए हैं बहुत सारे फाइल स्टार होटल हैं बहुत सारे हमारे देश में लगण चुन्दी इमारते हैं ये सब विकास के जो पैमाले माने जाते हैं दोगजार दो में आने के बाद तब एक और महिती आप से शेयर करना चाहता हूँ वो ये कि 1947 में हिंदुस्तान का जो खेती का कुल उत्पादन था वो मात्र साड़े चार करोड तन हुआ करता था आज भारत देश के किसानों की महनत का परिणाम है कि भारत में खेती का कुल उत्पादन 21 करोड तन हो चुका है माने हिंदुस्तान के किसान में उत्पादन करने में कोई कसर नहीं छोड़ी है लेकिन पिर क्या मजबूरी है हमारे देश की कि साड़े चार करोड तन जब खेती में उत्पादन होता था तब हमारे देश में भूख मरा था और जब 21 करोड तन उत्पादन खेती में होता है तब भी हमारे देश में भूख मरा ही है बहुत सारे लोगों के साथ जब मैं इस विशह पे चर्चा करता हूँ तो वो मुझे एक तर्फ देते हैं और वो कहते हैं कि राजी भाई ये सारा हिंदुस्तान के बस्ती बढ़ारे के कारण है जनसंख्या बढ़ने के कारण बारत की जनसंख्या बहुत तेरी से बढ़ गई है और इसलिए जनसंख्या बढ़ने से हमारे देश की प्रगती रुप गई है और जनसंख्या बढ़ने से ही हमारे देश में ये सारे के सारे दुश्परियाम है जो आपको दिखाई रहे हैं जो लोग मेरे साथ चर्चा में जनसंख्या की बात सामने रखते हैं, उनके साथ में जब चर्चा को आगे बढ़ाता हूँ, तो फिर वो थोड़े देर के बाद मिरुत्तर हो जाते हैं, और वो बात ऐसी है कि जब 1947 में आजाद हुए, तो हमारी जनसंख्या 34 करोड थी, आज कि आजादी के 55 साल के बाद हमारी जनसंख्या 105 करोड हो चुकी है, तो 34 करोड की जनसंख्या जब 105 करोड हो जाती है, तो आप मान लीजिए कि लगवद नहीं जनसंख्या 3 बुरी बढ़ चुकी है, जनसंख्या हमारी 3 बुरी बढ़ी बढ़ी है, और घेती का लगवग पांच गुना पढ़ गया। लगवग पांच गुना पढ़ गया। मिला तो वहां मैंने देखा कि बारे लोग मर गए थे भूभ से और वो कैसे मर गए थे उनको कई दिनों से खाने को कुछ नहीं मिला था गाव में एक भहस बर गेंगी, वो सभी भूके लोगों ने मरी हुई भहस का भास खा लिया था और वो सम्वर गेंगे। हिंदुस्तान की जलसत में आये दिन इन प्रश्णों पे चल्चा होती है, बहस होती है और बहस और चल्चा में एक पक्ष कहता है और दूसरा पप यह कहता है कि वो दरीबी से हैं। अब दोनों ही तो एक सिक्क्य है के दो हिस्त है अगर बरीबी है तो फूकोशन भी होगा और फूकोशन है तो बरीबी होना बहुत स्वाबा भी लिए लिए बस्ती रहती है और ये अंतहीं गहस हमारी सलस्द में 25 साल से चानुगा तो मेरे समझ में नहीं आदा कि जब देश में अंड का उत्पादन जलसंख्या से जादा बढ़ नहां हो तो इसे भी जादा गंबीर दूसरा प्रश्ण है हो ये कि हमारे देश में जब आज़ा दिया ही 1947 में तो कारखाने बहुत कम थे और तारखानों में होने आना उत्पादन भी बहुत कम था जिसको इंडस्फिर प्रड़क्शन कहते है और जोगी उत्पादन इंदुस्तान का 1947 में लगब एक लाख करण रूपर के आसपास था आज इंदुस्तान का ओद्योगी उत्पादन दस लाख पर उसे उन पर तो हमारा ओद्योगी पुर्पादन दस लुना बड़ा है जनसंख्या बात्रती पुटी बड़ी है तो बेगोज़नारों की इतनी बड़ी पौज कहां से है हमारे जेश्फिर ये जो हमने हमारे मन में बिठा लिया है कि जनसंख्या बढ़ने से गरीबी बढ़ती है या जन सिद्धान्त किया था हाला कि वह जनवरों के देशों में पूरी तर这么 नकार दिया है और वह जिद्धान्त यह वग kilo करता था कि जो देश की जनसंख्या बढ़ती हैं और यह ine Śुज बैकारी बढ़ती है अमरीका की जनसक्या बड़ी है, फ्रांस की जनसक्या बड़ी है, जर्मनी की बड़ी है, जापान की बड़ी है, चाइना की बड़ी है, और चाइना की तो सबसे जादा बड़ी है अमरीका की जनसक्या पिछले 50 वर्शों में दो पुने से जादा हो गई है ब्रिटेन की जनसक्या और उने यूरोप की जनसक्या पिछले 50-55 वर्षों में लगबत तीन गुनी बढ़ गई है लेकिन देखने में ये आता है कि जिस यूरोप की जनसक्या पिछले 50-55 वर्षों में तीन गुनी बढ़ी है उस यूरोप में अमीरी पिछले 55 वर्षों में एक घजार लुनी बरढ़ चुकी गरीभी नहीं पढ़ी हैute जिस अमिरिका की जन संख्या में से 55 वर्षों में लगबग दो गुने से कुछ जारा हो गई है वो अमरीका में खिछले 55 बर्षों में अमीरी लगब एक गजार उनी बढ़ चुकी तो अमरीका और यूरोप के देशों में जनसंख्या बढ़ने से अमीरी आती है तो भारत में जनसंख्या बढ़ने से गरीबी क्यों आनी चाहिए और अगर भारत में जनसंख्या बढ़ने से गरीबी आती है तो अमरीका और यूरोप में भी जनसंख्या बढ़ने से गरीबी आनी चाहिए क्योंकि सिद्दान्त दुनिया में सरुमान ये हुआ करते हैं सिद्दान्त कभी किसी देश की सीमाओं में नहीं बना करते अगर कोई एक थीसिस है, कोई एक थियोरी है, कोई एक सिद्दान्त है कि जनसंख्या बढ़ने से गरीबी बढ़ती है, जनसंख्या बढ़ने से लेकारी बढ़ती है तो जनसंख्या तो दुनिया के तमाम देशों की बड़ी है लेकिन भारत छोड़ कर बहुत सारे देशों में ये देखा जा रहा है कि वहाँ तो जनसंख्या के साथ साथ अमीरी बड़ रही है और यहाँ जनसंख्या के साथ गड़ी भी बड़ रही है आप सुनेंगे तो हईरान रह जाएंगे, देलमार्ट आम का एक देश है, स्वीटन आम का एक देश है, नॉर्टे नाम का एक देश है, वहां की सरकारे जादा से ज़ादा बच्चे पैदा करों इसके लिए अभियाँ चलाती है, और जिस सरकारी करवचारी को एक बच्चा है और उसको दूसरा हो जाए तो तुर्ण तुसका प्रमोशन हो जाता और तीसरे बच्चे पर अधिकारी हो जाता है और तीसरे बच्चे पर अधिकारी हो जाता है चोधा हो जाता है तो उसको जित्ती बड़ी रेंग चाहिए उतन कि जादा बच्चे पैदा करो, यहां हमारे देश महीं उल्टा क्यों चलता है, कि बच्चे कम पैदा करो, अगर स्केंटनेवियन देश जादा बच्चे पैदा करके अमीर हो सकते हैं, तो भारत जादा बच्चे पैदा करके अमीर क्यों भी हो सकता है, या अगर वो जादा ब जलत पहनियां बैटी हुई हैं जन संख्या को लेकर और गरीवी को लेकर आपको निवेदर ये करना चाहता हूं कि जन संख्या का किसी भी देश की गरीवी से कोई लेना देना नहीं वेरोजिकारी से जन संख्या कोई संबंद नहीं और ये सिद्धान जिसको दुनिया में 400-400 साल पहले किसी एक अर्थशास्त्री ने जिसको अब यूरोप की देश अर्थशास्त्री भी नहीं मानते उसने कभी कह दिया था वो हमने पकड़ के रख लिया यूरोप के देशों में वो सिद्धान कभी का नकारा जा चुका है कि जन संख्या बढ़ने या गरीवी बढ़ मेरे साथ कुछ विदेशी वेग्यानिक थे जिन से मैं चल्चा कर रहा था तो स्केंटिनेवियर कंट्रीज के कुछ वेग्यानिकों से मैंने ये प्रश्न पूछा कि आपके देश की सरकार बच्चों को जादा परदा करो ऐसा अवियान चलाती है ऐसा क्यों है आपके हैं त पर दाम हमारे पास जादा है तो हमें तो जादा से जादा लोग चाहिए जो काम कर सकें तो मैंने यही तो सिद्धान भारत की यही विए कोई दूसरी तो मैं पूझा क्या बात है तेरा बताओ तो सही तब एक लेक्यानिक ने बहुत छोटे-छोटे दवे-दवे शब्दों में मुझे जो कहा वो मैं आप से शेयर करता हूं उस ते कहा कि देखिए बात तो सची यह है कि हम यूरोपियन देशों के पास संसाधन नह है हमको बगभान में संसाधन नहीं दिए और ये विल्कुल सचभा तबहेता अपको यूरोप यूरोप सबसे Kanien कया उका हाउ है उर Sum की मजबे में और भी जादा नहीं हुत इसके लिए इसुर्ज देवता के दर्शन नहीं होते लोगों। वदन लेट लेट कर दूप का आनंद लेते हैं। लेकिंगे अमेरिका में जाते हैं, जहां में दर्या किनारा मिल गया वाँ यूरोप बादे जाते हैं, और साही कपड़े कोल कमुद लेकिन पड़े थे हैं, उनको धूप चाहिए, तो उनके अपने देश में उबलब दने, इसके लिए मुदूसरे देश में भाविप बहुत अच्छी नहीं होती है, आज बारिश हो रही है, अभी हो सकता है कड़कर रूप निकलाए, फिर हो सकता है रात को बरफ गिर जाए, इतना अनिश्चित मौसम है, जितना अनिश्चित मौसम भारत में है, शाहिदी दुनिया की पोई देश में होगा, और खेद में मा कार फसले बड़े आराम से हुआ करती है, और कई देश तो ऐसे हैं जहां साल में छे महीने जेतों में बरफ में बिची रहती है, तो कुछ होने की संभावना नहीं होती है, जीवन बहुत मुश्किल है वहां का, तो वहां के एक वैग्यानिक ने मुझे जो का वो मैं कहता उसने का राजी भाई आप जानते हो कि हमारे यह मौसम बहुत प्रतिकूल है, आपको शाहिद यह भी मालूम है, हमारे यह रास प्राकरतिक संसाधन बहुत कम है, और हम दूसरे देशों के संसाधन पर ही जीवित हैं, खासकर भारत जैसे देशों के संसाधन हमारे लिए बह तो अगर आपके देश की भारत की जनसंख्या लगातार बढ़ती जाएगी तो आपके अपने संसादन आप ही इस्तेमाल कर लोगे हमारे लिए आपके देश में कुछ बचेगा नहीं इसलिए हम आपको ये सिखामन देते हैं कि आप अपनी जनसंख्या कम करो ताकि आपके संस हमारे काम में आजाएं और ढमारे जनसंख्या पढ़ते जाएं नगी और मुझा मिलता लिए इसको अगर दूसरे शबतों में मैं मैं खोल कर करका हूँ तो यूड्प को हमारा आम चाहिए खाने के लिए जो यूरोब में नहीं होता यूरोब को हमारे खाने पीने की बहुत अपने देश में नहीं होती, उनको बहुत सारी ऐसी खाने पीने की चीज़े चाहिए जो भारत में होती हैं, या भारत जैसे गरम जलवायू वाले देशों में होती हैं, तो वो देश कहते क्या हैं, कि गरम जलवायू वाले देश अपनी जनसंग क्या कम करें, ताकि उनकी ची इंडिनेवियत कंट्रीज में जाने का खासकर डेनमार्क, नौर्वे, स्वीडन में और आप वहां दिगा कर देखना तो सरकार की तरफ से 50-50 पन्ने की बुकलेट छापी जाती है जिसमें बच्चों को जादा से जादा बढ़ाओ, बच्चों का जादा से जादा संख्या मात्यम से कि जन संख्या से गरीबी बेकारी का संबंद नहीं होता है, आप मुझे एक बात बताएं और शायद आपको भी ये समझ में आए, कि कोई व्यक्ती जब पैदा होता है तो भगवान ने उसको खाने के लिए मूँ तो सिर्फ एकी दिया है, काम करने के लिए दो अगर मैं जीवित रहूं, तो जब से मैं बच्पन से एक बरस का हुआ और 80 बरस तक मेरा जीवन चले, तो कुल बिलाकर मैं कितना भोजन करूंगा, और अगर मैं पांच एकड़ खेत पर काम करता हूं रोज, 18 बरस की उमर से लेकर, 60 बरस की उमर तर, तो कितना अनाज मैं काइदा करूंगा, उसका मैंने एक दिन हिसाब जोड़ा, तो खाने वाला मेरा अनाज मुश्किल से मुश्किल बैठता है, जो डाई से 3 तन, बहुत अधिक तो 4 तन, बहुत जादा खाने की कोशिश करूं तो 5-5 तन, आप कल्पना करो कि कोई मजदूर 10 तन खाएगा, और मैंने जब उत्पादन का हिसाब जोड़ा, तो मैं 18 वरस की उमर से काम करूं, और लगबग 60 वरस की उमर तक 5 एकड़ खेत पे काम करूं, जो मेरे पास उपलफद हो, तो मैं 30,000 तन उत्पादन कर सकता हूं, 10 तन मैं खाना खाऊंगा, 30,000 तन पैदा करके जाऊंगा, अब मिश्वर ने मूँ दो नहीं बनाए है, बाकी सब दो है, मतलब क्या है, मनुष एक ऐसी प्रकरती में है, जो खाता बहुत कम है, उत्पादन उससे भी जादा करता है, और हर व्यक्ति जब उत्पादन कर सकता है, तो एक नए व्यक्ति को आने देने से क्यों रोकना, वो उत चीन जाने का मौका मिलें तो चीन को देखिए, चीन की सरकार कभी भी अपने लोगों को अभिशाप नहीं मान दो, चीन की सरकार तो ये कहती है कि जितने ज़्यादा हाथ उत्पादन और युणोंने सिद्ध करके दिखा दिया दुनिया के सामने, तो भारत जैसे देश में अगर जितने ज़्यादा हाथ उतना ज़्यादा उस पादन ये सितार्थ क्यों नहीं लच्चन सकता, कारण उसका एक है, और कारण वो बिल्कुल सीधा है, चीन की सरकार ने अपनी पूरी व्यवस्ता को ऐसे बनाया है, जिसमें अधिक से अधिक हातों को काम दिल सकता है, ये परदेशनों से आने वाला जो विचार है, जिसमें हमको उड़ा दिया है एक हवा में, हम हमानी जमीन पर नहीं है, परदेशी विचार की जमीन पर है, अमरीका से किसी ने कह दिया भारत को जनसन क्या कम करनी चाहिए, यूरोप में से किसी ने कह दिया भारत को जनसन क्य करने में लग जाते हैं हम अपनी हकल से अपने दिमाग से अपने देश की परिस्तकियों के हिसाब से कभी सोच कर नहीं देखते हैं कि यह हमारे लिए ठीक है क्या जो वहां से कहा जा रहा है और हम उसको स्वीकार करने हैं हिंदुस्तान में कुछ हुआ ऐसा ही है आजादी के 55 वर्षों के बाद जो व्यवस्ता बनाई गई है इस व्यवस्ता में जादा से जादा लोगों को बेकारी मिल सकती है रोजगार नहीं मिल सकता हिंदुस्तान की व्यवस्ता इस तरह की बनाई गई है जिसमें जादा से जा हैं लेकिन 90-90 करोड़ को आप हुमेशा जीवन में संगर्ष करते हुए ही पाई। व्यवस्था जो हमारी ऐसी है जो हमको गरीबी ही देती है वहिखमरा ही देती है यह व्यवस्था दुर्भागे से अंग्रेजों की बनाई हुई है जिसको 1947 में तोड़ देना चाहिए था। उसको हम तोड़ नहीं पाए और वहीं व्यवस्था हमारी चलती चली आई है। अब उस व्यवस्था के विरोधा भास हमको दिखाई देते हैं लेकिन उस व्यवस्था को ठीक करने का रास्ता नहीं दिखाई देता है। इसलिए हम हमारी जल्संख्या को कोड़ते हैं अपने लोगों को कोजते रहते हैं विवस्ता की गलती विवस्ता की खामी हमको दिखाई देना बरने हो चुटी है। 1947 के साल में Switzerland की पूरी की पूरी जनसंख्या मात्र तीन से साड़े तीन लाग के आसपास थी आज Switzerland की पूर जनसंख्या अगर उसके छोटे मुटे सब सबर्ब जोड दिये जाए तो एक दरोड से थोड़ा कुछ कम है निव लाग के आसपास है तो तीन से साड़े तीन लाग की जनसंख्या अगर निव लाग हो गई तो बस्ती वदारा लगब 30 गुना हो गया तो 30 गुनी गरी भी आनी चाहिए Switzerland में आप सुनकर हैरान हो जाएंगे Switzerland में पिछले 55 परशों में 10,000 गुनी अमीरी आई है गरी भी नहीं आई है 10,000 गुनी अमीरी आई है Switzerland पिछले 55 परशों में Switzerland के गरीब से गरीब आदमी की जो सालना इंकम है वो हिंदुस्तान के अमीर से अमीर आदमी की सालना इंकम को ठक्तर देनी के लिए खापी तो हमारा देश बस्ती पढ़ने से गरीब होता है Switzerland की बस्ती पढ़ती है तो वोच आदमीर होता है यह चक्तर क्या है? चक्तर यह सीधा-सीधा है Switzerland दुनिया का एक ऐसा देश है जहान लक्षमी आती है और इंदुस्तान दुनिया का एक ऐसा देश है जहां से लक्षमी जाती है यहां से लक्षमी जा रही है स्विट्जर लेंड में लक्षमी आ रही है जहां लक्षमी आती है संपत्ती आती है धन आता है वहां अमीरी आती है और जहां से लक्षमी चली जाती है वहां संपत्ती चली जाती है दन चला जापा, गरीबी आजापी, सीधा सके एगा, एक बार में शंकर और पार्वती का किस्सा बढ़ा रहा था, गड़ेश पुरान में शंकर जी पार्वती आपस में बाथ कर रहा, तो पार्वती जी शंकर जी को पूछ रही है, ये लक्षमी का क्या संबन्द है किसी एक तो शंकर दी समझा रहे हैं कि दिर्वत फार्वती, जिसके पास लक्षमी है, वो अमीर है, और जिसके पास से चली गई है, वो गरीब है, सीधा सार्थ, तो लक्षमी हमारे पास से चली गई है, इसलिए हम गरीब है, और सुर्जरलेंट में पहुँच गई है, इसलिए वो नमीर हो रहा है और भारत गई हो रहा है आप पूछों कि कैसे जा रही है भारत से बहुत बड़ी पाइप राइंड सुट्जर लेंड के लिए नहीं जाता पानी नहीं जाता दूद नहीं जाता इसमें रूपिया पहे के जाता और वो पाइप लाइप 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 पेट्रोल पंप गोटाला गोटाले में गोटाला उसके पहले यूरिया गोटाला फिर चारा गोटाला तो फिर बोफपुर्स गोटाला तो फिर ब्योंग गोटाला तो फिर बाजीनी गोटाला ऐसा कोई एक शब्द नहीं है जिसका गोटाला नहीं हिंदुस्तान आजाद हु पर गोटाला तभी सचुरू हो आजा दी मिलते ही जोटाला शुरू हुआ और सबसे पहला गोटाला था भी आ किर्ष्ञन मेरन की इस देश के। पंडित जवाराल लहरू इस देश के प्रधान मंत्री हुआ करते। उन्होंने काज़ पर जीप खरी दी और वह सप्लाई भी काज़ पर हो गई और पैसा स्विजर्वेंड में जाके जमाओ गोटाला खुला, संसल में हला हुआ, तो पंडित जवाराल लहरू ने कहा कि देख यह तो सामान दिवात है, इसका क्या है, आजादी होते ही गोटाले का घुल लग गया इस देख, और यह जो कह दिया पंडित जवाराला लहरू ने संसल के अंदर, इससे लोगों को और मौका मिला, तो जो कम ब्रश्टाचारी के वो और हो गए, और और अधिक हो गए, और अब ब्रश्टाचार का, पहने कहा करते थे हमारे देश में कि गंगोत्री है, अब ब्रश्टाचार का महासागर है, गंगोत्री तो कहीं खो गई है, अब तो महासागर ही महासागर, यह ब्रश्टाचार हिंकुस्तान की गरीवी के सबसे बड़े कारणों में एक है, जन गुझरात के अठाए हजार गाओं में एक गाओं की सडब सोने से बना सकते हैं आप जानते हो कितना मैसा बनाया बारत देश की एक बहुत बड़ी संस्था है जिसका नाम है एन्फोर्स्मेंट डायेक्टरिंग प्रभर्पन दिजेशाल है उस संस्था के आंकड़ों के अमसार हिंदुस्तान के ब्रश्ट राजकारणियों का हिंदुस्तान के ब्रश्ट राजिकारियों का स्विट्जर लेंग की बैंकों में जहां सबसे महत्तु की बात ये कि काला धन ही जमा किया जाता है ऐसी स्विट्जर लेंग की बैंकों में जिनको शॉर्ट फॉर्म में स्विज बैंक के कहा जाता है हाला कि उनके अलग-अलग याम है, जैसे Bank of Geneva है, Bank of Switzerland है, ऐसी अलग-अलग BCO Bank है है, जैसे भारत में State Bank है, जैसे वहाँ पर Bank of Geneva है, Bank of Zurich है, Swiss Bank है है, ऐसी तमाम Swiss Bankों में सिर्फ काला धंजमा होता है, तो भारत के नेताओं ने ब्रश्णाचार करकर के जो काला धंजमा किया है, वो Switzerland की बेंकों में समय जो रखा हुआ है, उसका आकड़ा अभी लगाया है, अनुमान अभी लगाया गया है, तो लगबक एक हजार अरब डॉलर है, एक हजार अरब डॉलर को अगर रुपए में आप गिरेंगे, तो अड़तानीस लाख करोड रुपए है, अड़तानीस ल इतना होता है कि इन्दुस्तान में छे लाग नाओ है, अगर एक गाउं को आठ आठ करोड रुपए देदो, तो कौन सा अज़ा गाउं है, जो भूप मरी का शिकार होगा, जो हम कोई गाउं अगर कुछ भी न करें, और आठ करोड रुपय हम उसको देदा है, उसके कि के ताउने लूट लेके लूट करके रिश्मत लेके गूस करके इकठा कर लिया है वह गाउवाले अगर इतना ही करें कि आठ करोड रुपए को फिक्स डिपाउजित नरख जाए और नौ टका का व्याज भी उनको बरस का मिलता रहे तो आप देरा कल्पना को कितना व्याज आ ऐखा अढ़ करोड रुपए का साल का व्याज इतना आता है कि गाउवाले खरच करते करते परिशान हों जा गाहूं वाले चाहे तो आपने याग कर्णचर को नौकर रखले को नुकर रख लें आई जी को नुकर रख लें देये कर रहें तक भी attached कि वह जोगा वो दिया टीनो और कि करोड कि अगर हम पर केपанти डिस्रिपिशंग करें तो थे हर व्यक्ति हाई एक परिवार में अगर पाँच आदमी रहते हैं, तो एक परिवार को लगबग 22-23 लाग रुपए मिल जाएगा, और हर परिवार सिर्फ 22 लाग रुपए को फिक्स डिपोजिट परक ले, और 9 तका का ब्याज लेना शुरू कर दे, कुछ न करे, मांदो निकम्मे पन पर ही उतराए हर एक परिवार, ना मेहनत करे, ना इंकुष करे, बहुत ये रुप्या बेहित में जमा करे, 9 तका का ब्याज लेता रहे, आप पताओ एक परिवार भी भूगमरी से मरेगा च्या, 22 लाग का नव टका जरा निका दो, साल का कितना निकलता, 10 तका मिका दो, सवा 2 ताक रुपए निकलाएगा, 9 तका मिका दो, तो पहुने 2 ताक निकलाएगा, अब पहुने 2 ताक रुपए एक साल में जिसके पास है, तो लगबग महिने में 15,000 रुपए तो बड़े आराम से ही हो जाएगा, तो 15 से 17,000 रुपए आराम से 5 आदमी के परिवार को अगर महिने में मिलता है आप बताओ कौन सा परिवार भुखमरी से मर जाएगा इस देश UK sound... संभवी नहीं है तो हमारी गरीबी तो इसलिए नहीं है कि हम जन संख्या में जादा हैं हमारी गरीबी इसलिए है कि हमारे यह भ्रष्ट राजकारणी पैदा हो गए है इन ब्रश्ट राजकारणियों ने इन ब्रश्ट अधिकारियों ने इस पूरे ब्रश्ट प्रसाशन तंत्र ने इस देश को गरीब बनाया है अनिता ये देश सोने की चलिया था आज भी सोने की चलिया है भविश्य में भी सोने की चलिया होने की छमता रखता है अगर इस देश के सारे राजकारणियों को पानी के जहाज में भर लिया जाए और ये कंडला बंदर पर डुबो दिया जाए तो ये कंडला बंदर का एक ही अच्छा उपयोग हो सकता है मेरे हिसाब से कि इस देश के सारे राजकारणियों को भर लो और बीच में ले जाकर वो जो सत सेड़ा वेट है न वहीं डुब हो तो जो कारगिल को दिया था इन भ्रश राजकारडियों ने बेच दिया था कि यह देश बहुत अच्छा हो जाएगा सुनी की चुड़िया हो जाएगा मैं आपको बहुत इमानदारी से एक बाद शेयर करना चाहता हूं हो सकता है आप कहनी पाते मैं कह देता हूं मैं पिछली जान पिए धनापड़ा लिखा कुछ समस्ता नहीं कुछ जानता हूं लेकिन कभी-कभी समाचार सुनता है तीवी पे या कभी-कभी रेडियो पर सुनता है उसने मेरी समा में आशन सुनने के बाद का गिए वो तिरे दिसंवर को अउन्वर कहा हुआ था आपकी क्या पतिक्रिया है उसने तो उसने का वो बिल्डिंग टूप जाती तो मुझे इतनी अच्छी बिल्डिंग टूपने का दुख है अंदर बैठे हुए जो जिनावर है उनको मरने का किसी सो दूप है वो मर जाते तो उनको कोई दूप है यह हिंदुस्तान के आदमी की दिल की बात है जो वो कहता है यह अलग बात है कि वो आप से कहेगा चुप-चुप क मैं उसको खुले बेठे एक तो इस हिंदुस्तान की दरीबी के जड़ में सबसे ज्यादा कोई एक बड़ा कारण है तो वो हमारे देश का ब्रश्टाचार वो हमारे देश का प्रशाष्णिक तंप जिसमें भूल लग गया है पूरा का पूरा और सड़ गया है पूरा और ह एक स्क्वार इंच जमीन ऐसी मुझे दिखा दो जो बिना ब्रश्टाचार के हो। बहुत बड़ा विक्रम किया है, बहुत बड़ा भियान चबा है और इस प्रष्टाचार के ही कारण मैंने आपसे कहा 48 लात करोर रुपया आपके खून पसीने की कमाई का मेरे खून पसीने की कमाई का स्विस बैंक में रखा हुआ है जो हमें आपको मिल जाए तो हिंदुस्तान के गरीबों को लाइन लगा कर माटना शुरू कर दें हर एक आदमी को 488 लुपय मिल जाए हिंदुस्तान की गरीबी एक मिनाट में चुमन कर रहे है और इसमें एक और बात है बहुत बहुत जो नेता ये बश्टाचार कर रहे हैं पैसा बना रहे हैं लूट रहे हैं ऐसे कई नेता हम उन से कभी बात भी करता हूं, चर्चा भी करता हम अभी थोड़े दिन पहले यहीं गुजणात के एक नेता का एक बेटा मुझे बोलता है लाज कोट में कि राजी बाई मेरे बापु को राथ को नीम तब आती है जब घर में हेव करोड़ा जाए नहीं तो नीदी नहीं आती पापु आप सोचो सुखराम को नीम तब आती थी जब विस्तर के गादले की नीचे 6 परोड की गंडी लगा के सुखराम नाम का एक ब्रश पाजकारणी जिसको कोट में अभी 3,5-3 साल की सजा दिया वरश्टाचार में वो आदमी विस्तर के गाजले के नीचे पान-पान-सो के नोट की 6 करोड की गड़ी लगाता था उसके उपर चादरी भिचाता था फिर दली लगाता था फिर उसके बहुत सोता था माने बिना नोट की गर्वी के नीच नहीं आगी थी और उसी राजकारणी के घर में जब पुलिस का छापा हुआ पानी करां जिसमे पानी बरते हैं उसमें नोट बहय हुए थे, लोग पानी बरते हैं उसमें और एक आपने तेश हुएÁ कि इसी मरश्ताचार के कारण क्रेघ निवाई यह को कभी नहीं पाते हैं छहाइखे आप भोग अहीं को मों आपसे जीवन में जो पैसा होता ना उसकी तीन गति हो T क próxim की जुए पहली गति यह होती है कि या तो आपके पैसे हो चोड़ चुड़ा ले जाएगा ड़काइट ड़केटी में ले जाएगा घर आतां लग सकती है तो इसे आप बढ़ सकता है, सेल्स ट्रैक्स करेंट हो सकती है, सारा पैसा उसको चला जाएदा आप, एक तो गती यह है, दूसरी गती यह है, पैसे कि आप उसको जितना भोगना है, भोग लो, लेकिन भोगने की एक सीमा होती है, उससे ज़ादा भोग दें सकते हैं, भोगने की एक maximum limit कितना होगेंगे आप एक दिवस में वाइब हो आप 10 जोडी काप्र बदल बदलते हैं 20 जोडी बदलनों लेकन 100 जोडी नहीं पढसेखाका है 1 काप 1 कमर में भात यह सकते हो 1 ओध एक कंभरे में 100 और रियके अगो बोगने की एक लिमिट है किता खा सकते हो लिमिट है तो भोगने की तो लिमिट है लेकिन पैसे की गती है आप जेरा समझ लो पहली गती पैसे की है कि वो डूबे का चाहे तो चोर ले जाएगा चाहे तो डगेट ले जाएगा चाहे तो कोई इंकम का सेल्स्टेक्स वाले ले जाएगे या तो कुछ और तरीडिय से जाएगा दूसरी गती है कि आप उसको भोग मोड़ों तुरूब के साथ यह जो नेयम अगर लाहू किया जाए तो भोगनें तो है लेकिन मैंने का एक लिमिट है उससे जादा भोग नहीं सकते हैं और लिमिट के बाहर भोगेंगे तो एड्स जैसी खतरनाग दीवारी उने के सब्भावना रहती है तो भोगो भाई जितना भोग सकते हो दान करना किसी नेता को आता नहीं हो हमेशा लेना जानता देना लेता है नेता भही होता है जो हमेशा लेता है लेता कभी तुम्हेंने जैका देका電 से निकाल के चाई भी ने मेंगने पैसे कि भोगने की एक लिमिट है एक ही लिमिट है वो है धूबने की और सब नेताओं का पैसा डूबता है और वो डूबता कैसे है स्विजरलेंग की बैंकों का एक विचित्र नियम है जो दुनिया के दूसरे बैंकों में लागू नहीं है वहां कि ब्रेंपों का नियम है कि जो पैसा जमा करता है वही निकाल सकता है जमा करने वाला मरा तो पैसा डूप जाता है तो नेता पैसा बदाते हैं लेकिन स्विजरलेंट की बेंग्ओं मे डूप देखे और वो डूपता है और आप देरा ध्यान दो तो पिछले 4-5 वर्षों में जितने नेताओं की म्रत्यूं के बारे में आप याद करो कर लो सबके स्विस बैंक के काउंट पिछे 5 वर्ष में जितने नेताओं की कल्कुना करो जो मर गए कोई हवाई जाज में मर गया प्लेंट क पिछले 5 साल में जितने नेता मरें सबके स्विस बैंक के कांट हिंदुस्तान के उपर लाष्णापती को छोड़ जया क्रश्मकांद जिनकी तोड़े नेताओं की खत्मना करो सबके स्विस बैंक के कांट तो बनाएं तो तो दे Kingdom के कांट लेकिन समय आया जब बोगने का य तक्षिन बारत में मद्रास का एक बड़ा नेता मारा एक साल पहले की बटना है मैं नाम नहीं लेता क्योंकि इंदुस्तान में मरे हुए का नाम लेकर भूले लिए लिए तो उसके बेटे का मुझे पोर आया राजी बाई तेरे पिता जी का मुरत्ति हो गई कि इसमें बहुत सारे लोग बोलेंगे आपको भी बोलती जिसमें जूट क्या मुझे आकर इतना तो कहने ही पड़ेगा इतना तो बोलना ही पड़ेगा क्योंकि इतनी तो कर्टसिटी कर्टसिटी हैं कर्टसी हैं बिना कर्टसी के तो मैं नहीं मानता और इतनी कर्ट सी में इतना तो बोलना ही पुड़ेगा कि भगवान उनकी आत्मा को शांती दे और मैं जानता हूं कि उनकी आत्मा इस सुर्जरलेंड पे बठे रही क्योंकि जो एकाउंट उन्हों ने जमा किया था उसको भोग पाई नहीं तो आत्मा तो वाँ पठकती है और मैं कहूंगा कि भगवान उनकी आत्मा को शांती दे शांती मिले भी कैसे इसलिए मैं जूट बोलने के लिए नहीं आ सकता तुम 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 आने रीप से कम रोपने काई मजाग के बाहने मैं आपको जो गंबी बात कहना चाहता हूं वो ये कि नेता पैसा तो बनाते हैं पैसा बगाना बहुत आसान है प्रश्टा चाहर करके लेकिन उसका सत इस्तेमाल करना वो जीमन में सबसे मुश्किल काम है जो बहुत कम लोगों को आता को और उड़ाघ पाते नहीं है पैसा बनाते जाते हैं स्वीश बैक पर ढूभता जाता है इद्वस्तार की बहुत सारे देताओं का पैसा स्वीस-बैक पर ढूभा हो र сюжन कर रहा i एक जानकरी अभी थोड़े दिन पहले मुझे मिली महाराश्र के एक मुख्यमंत्री के बारे महाराश्र के मुख्यमंत्री जिनकी मौत हो चुकी है बहुत ज्यादा ब्रश्टाचारी माना जाता था हूं उनके साथ क्या व्लुगटना हो इस जानकी मुख्यमंत्री बहुत दोनों इकटना जाना लिया कि दोनों की दोस्ती थी तो दोनों ने का भाई चलो मिलके एकाउंट फोल जो स्विस्वेंग के अपन किया अब उन्होंने स्विस्वेंग के साथ एक एग्रिमेंट किया कि हम दो पार्टनर हैं हम मैंसे कोई भी एक पैसा जमा करेगा और हम मैंसे कोई भी एक एक विल्टो करेगा ऐसा एक एग्रिमेंट और ने किया एक दिवस क्या हुआ सरकार गिर गए तो मुख्यमंत्री भी पत से निकल गए और वित्यमंत्री भी निकल गए तो वित्यमंत्री ने थोड़ी चाला की चुछ अर्थमंत्री ने चाला कि क्या कि बिना मुख्यमंत्री को बनाए वो स्विजर्णेंट चला लिया सारा प्रेसा विड्रो करके अपने नाम से निकालकर सिंगापुर के बैंक पर लिखा के डिपोसित करती अब क्या हुआ, मुख्यमंत्री को एक दिन याद आया कि स्विर्ज मेंट पर बहुत एकाउंट देया, तो इन्हों ने का आप वो एकाउंट, विड्रो करना है, तो यह गए स्विर्जर लेंट, तब तक वो एक्स चीफ मिनिस्टर हो चुके थे, पूर-बूर-बूर्पूर मुख्यमंत्री हो चुके थे, तो पहुच गए वहाँ, अब स्विर्जर लेंट में पता चला कि एकाउंट तो जीरो है, क्योंकि अर्थ मंत्री पहले ही सब निकाल देगा, और सिंगापूर के टेंट पर रख दिया, तो इन्हों ने फिर डिटेक्टिव्स लगाए, मुख्यमंत्री ने अपने नाम से बैंक और सिंगाप इन्हों ने रख दिया, आप इन्हों ने सोचा कि कैसे इसको बिट्रो करना, तो उसी में मगजमारी करने लगे, ब्लेट प्रेशर हाई हो गिया, उतर रहे थे बैंक की सीर्वियों से, तो सीर्वियों से उतरने में तक करीफ आई, तो फिर लिफ्ट में चले गए, लिफ्ट में पाउंड रखते ही उनकी डेथ हुई, लिफ्ट जब होई गई, तो एक्स चीफ मिनिस्टर महाराश्ट की डेट बोडी उसमें से ने लिए और उनकी डेट बोडी फिर मुंपरी डाई गई, फिर उसका क्रीमेशन किया गया, एक पक्ष जिसके वो हुआ करते थे जिसका नाम था कॉंग्रेस, कॉंग्रेस के नेताओं ने उस बात को भरसक दबाने की कोशिश की लेकिन आप जानते हो, ऐसी बाते चुपती नहीं और रखती भी नहीं, सिंगापूर की आपपारों में खूम बड़े- चेक करने, पता चला कि उनका पैसा किसी दूसरे के नाम पर है, ब्लड प्रशर हाई हो गया, हर एट है का गया, मर गया, ऐसे ऐसे हमारे देशन, मुख्यमंत्री हुए है, ऐसे ऐसे, तो पैसा खूब बना रहे है, लूट रहे है, लिमिट लेस, बिना लिमिट के लूप हो हवारे देश में लूट दो तरह से होती है, एक ओफिशियल, एक अनओफिशियल, प्रश्टाचार भी दो है, एक अनओफिशियल, प्रश्टाचार क्या होता है, जब सामने से समझ भूच कर आपकी जेब से पैसा निकाला जाता है, और अनओफिशियल क्या होता है, जब ज कास नहीं होता उससे नेटाओं का विखास होता है आप मेंसे बहुत कम लोग शाहिद जानते हैं कि हर साल आप भारत सरकार को टेक्स के रूप में साले 5,000 रुप में देते हैं हर हिंदुस्तानी सरकार को एक साल में 5,500 रुप में का टेक्स देता है और ये टेक्स का पैसा आप इसलिए देते हैं कि देश का भी कास लेकिन आपके दिये गए इस टेक्स के पैसे मैंसे भारत देश की सरकार के नेताबनी पगार लेते हैं उसक कि एक महीने का उनका कुल खर्चा पगार शांकर वी करो रूपया साल का है तो एक महीने का लगंगर कवने दो करोड रूपया है कि और एक दैवस का हुज़टी शे लाख रूपच्छ रूप particular गार एक दैवस का खरचा 60 रूपया है email माने आप रात को चादर कांग के सोते हैं और सवेरे जब उठते हैं उतनी रेर में राष्ट्रपती 6 राक रुपे खर्च करना अब कहां खर्चा होता है यह आप कुछ हो उनसे तो पता चले कि उनके पास जो महल है वो 350 कमरेटा अभी जो राष्ट्रपती हुए है वो तो किसी ने करता ताला लगा दो एक कमरे में आप रहो 300 में patron तो मुझे कोई वादा तो पूरी जिन्दकी एक कमरे में रहा हूं, मुझे बाकी कमरे में ताला लगाने में माना नहीं। लेकिन प्रॉब्लम प्रोटोकॉल का है। नियव इसा है काईदा ऐसा है कि राष्णपती सब कमणों में तासा नहीं लगा सकता हार कमरा खुलना ही चाहिए उसमें जाड़ू लगनी ही चाहिए जाड़ू पोचा लगानी के लिए 1084 करमचारी ना राष्णपती बहुती एक हजार चौरासी, एक हजार चौरासी करमचारी रोज जाडू लगाते हैं, पुछा लगाते हैं, दीवार जाड़ते हैं सब्तल पे, रहता उसमें कोई नहीं है, रहेंगे वाला ही एक आजमी है, कमरे साड़े तीन सो, इंदुस्तान के कौं सा राजा था जिसके महल में नहीं है, वो हमारे देश में राश्ट्रपती का है, और वो साड़े तीन सो कमरे को जाड़ पोच करने के लिए, मैं नहीं कहा एक जार चौरासी करमचारी, फिर उनके घर में बादी चाहें, जिसको मुगल गार्डन कहते हैं, उस मुगल गार्डन पे घास को खोदने और घ पर चलती नहीं है घड़ी रहती है चलती कभी नहीं क्योंकि राश्नपती कभी बैट से ट्रेंट कभी चलती नहीं, एक बार मैंने ये सुझाओ दिया था, राश्ट्रपती के एक एसी पीपो, कि ये ट्रेंट फालतु पर खड़ी रहती है, इसको चला दो, दिल्ली से हम्ताबाद चला दो, या दिल्ली से मुंबई चला दो, या दिल्ली से बैनियूर चला दो, फि अब मैंने पूछा, भाई ये खड़ी रहेगी, तो कुछ तो खर्चा आया, उन्होंने का खर्चा दो बहुत है इसका, क्योंकि ये खड़ी रहती है, तो इस स्थिती में खड़ी रहती है, कि अभी राश्क्रपती बैटें और ट्रेंट चल दे, अब इस कंडिशन में खड कि अगरी रहती है, चलने का करेंब, चलने का खड़े होने का, तो एक एक आस ऐपी में मुझे कहा कि ये ये तेर्लाा घुरुन बोच का खर्चा है, इसका, आप देरा करता है, तो डिर बाज रहती है, चलती है कमी बशस्क्रपती बैटें ये तब इस दुनिया में शाइद तो हुआ की कल्बना के बाहर आपको मैं करता है क्छोटा सब्सक्राइख颜 लगकर अबashes misma है रात पर खेत में काम करता फिर सबेर आफस में आके काम करता है और ये अकेले फिलिपिन्स की कहानी नहीं है दुनिया के ख़ई देश के राश्क्रपती नहीं है सिर्फ फिलिपिन्स एक देश नहीं है पचास से जाला दुनिया में ऐसे देश नहीं है लेकिन वो उतनी देट जब अपनी मज़़ूरी करता है राश्ट्रपती नहीं होता। और जब मज़़ूरी करके भगंध में आता है तो राश्रपती होता। एक सादर नाद्मी की तरह से था। कि यह हिंद्तन हखेला आईसा देश जहां का राश्ख्रोपति कुछ कर नहीं सकता यह नियम है और यह नियम अंघ्रेजोंकाइं का बनाया हुआ है क्योंकि अमिएचोंको बॉइसराय रखना होता था और जो च्वेष्पति दोको भॉइसराय होता था जिस आज reminder ह curious तो नाश्रपती है उसका खर्चा फिर उप्राश्रपती है उसका खर्चा फिर उसके नीचे पंद प्रधान बड़ा प्रधान उनका खर्चा फिर उनके साथ 84 प्रधान उनका खर्चा इन सब का कुल खर्चा वरस का साड़े तीन सो प्रोड रूपाई का फिर ये जो 84 प्रध ब्रेट प्रेशर चेक। फ़ प्रेश चेक तराने के लिये। ब भीद की ही डिवाल ज़से सीकेथ करें लंदन सेके लोपके किसी वा कविंगे ल्न्टन जाता है कोई वह किनात गुणी करना लोगने जाता है को किसी चाहिर्म इomorphाल गॉस्अ एैक्प पांच गूपपूट प्रदानवंत्री जीवित है और पांचो बीमार एक पी उनमें से स्वस्त में एक ऐसा है कि उसकी दोने किट्नी फेल हो गई अभी भी से दूसरे नसे मरा उनका दिल काम नहीं करता तीसे चंद्रशेकर उनको आई बीपी की शिखायक है पांचों के पां कि अभालकर को अब्यूट प्रादान-मंत्री जीट से अप्र प्रदान-मंत्री होगाamos. बीमार इसे ऐत्र कर यात्रा करने तो था कर रकाष्ल है या कि अधंको शुटा कोई जो परदेश में स começo में की मैं rein do तो सरकार का जवाब आया कि उनका साल का इलाज का कर्षया करीब 44- Deixa 5 क्रोड उपर हो जाता। क्या इलाज करते हैं उनकी किप्नी फेल हो गई है, तो क्या करते हैं लंदन जाते हैं, तो तो दिली में भी हो सकता। दिली में बहुत बड़ा हॉस्पिटल है जिसका नाम है All India Institute of Medical Sciences बहाँ पर बहुत अच्छी सुविदा है आप जाओ दुनिया के कोई भी अच्छे से अच्छे हॉस्पिटल में जो सुविदा है वो दिली के All India Institute में है अमेरिका के हॉस्पिटल में जितनी सुविदा है वो दिली के All India Institute में मुंबई में बहुत अच्छे हॉस्पिटल है लिलावती हॉस्पिटल चले जाओ बीच केंटी के चले जाओ नहीं पी चले जाओ लेकिन नहीं वो लंदन ही जाते हैं टाइसिस कराने क्यों और जब लंदन जाते हैं तो परिवार सहीर जाते हैं उनका परिवार फाइस्टार होटल में ठेलता है वो भी फाइस्टार होटल में ठेलते हैं डॉक्टर की फीस अलग जाती है दवाई का खर्च अलग जाता है पाइब स्टार होटल का खर्चा आज़त जाता है हिंदुस्तान के जनता के पूर्थ बसेने की कमाई पर तागर धिर्णा करने की आज़त पर देगे दिए अगर उनको अपनी जेब से खर्चा करना होता कभी लंदन नहीं जाते हो सकता इलावाद के पास कि किसी गाओं के करेंगे तो डौक्टर परदेश से आएगा डॉक्तरी परेंगा प्रदेश से आये इंस्टुमेंट पी पर्देश से आईए्गे इनको आज़त पढद बहिए अगर अपनी मेहनत की कमाई का पैसा खर्च करना होता तो दाप से दबा दबा कर चवननी खर्च किया जाता है हुभी हमारे देश की जंता यह वही पूशती किसी संसर सभी से या किसी तेश के बड़ा परदान से कि हमने तुमको प्रदान मंतरी बनाया हम तुमको बजट बनाने के लिए खूल पसिली की कमाई में से टैक्स का पैसा दे रहे हैं ये टैक्स का पैसा हम देश के विकास के लिए दे रहे हैं ना कि तुमारे बरबादी के लिए अभी जंता पूछती नहीं इसके और चूंकि जंता पूछती नहीं है इसलिए इनको आदत पड़ गई है जब मन में आया जहां मन में आया विदेश यात्रा किया जैसे मन में आया वैसे खर्च किया एक बरस दो हजार एक का सिर्फ दो हजार एक का एक बरस का आरत सरकार के मंत्रियों का विदेश यात्रा का खर्चा लास्तियर का दो हजार करोड और उन मेंसे 85 तका यात्रा ऐसी थी जिनको हो जेगी कोई जरूरत ने कि वो विदेश यात्रा की जाए लेकिन 2000 क्रोड रुपया पानी में डाल दिया खटे में डाल दिया या आग लगा दिया इनको तर्द नहीं है जर्द में आया विदेश चल दिये जर्द में आया चल अभी आप देखते जाओ एक हफता बीतने के बार इंतुस्तान के आदे से जादा मंत्री आपको अमरीका मे अगे रखा हुआ कि जबी भी बेस जाना हो तो विदेश मंत्री का का लेकिन सब को विदेश जाने के आदे जोड़ार जोड़ाटन करने के लिए भारत का तो फोई वेला प्रांस में हो रहा है तो उसके उद्द्राटन के लिए पढ़त की कहीं कोई दुकान भुल रही है तो इसके उद्राटन के लिए प्रदेश यात्रा रहा है। कि भारत के राजकारण में हिंदी का प्रयोग कैसे बढ़ाया जाए इसके लिए 53,77 अम्रिका चखेगे किस लिए महाराष्ट्र में traffic signal की ववस्था को कैसे दुरुस्त बनाया ला Durot अब क्या सीख़क्या है महाराष्ट्र के traffic signal की problem is कि मुंबई की सड़क पर सफाई निवस्था कैसे अच्छी हो इसके लिए टाइवान की यात्रा किया है सिंगापूर की यात्रा किया है हौंग को कि अभी एक महीने पहले हैं ऐसे हिंदुस्तान में यात्रा हैं उन्हें आपने इस तरह के खर्चे होते हैं मैं आपको मेरी आखों देखिए गटना सुनाता हूं हिंदुस्तान के नेता किस तरह से खर्चा करते हैं मैं इस समय महराश्कुमे रहता हूं बर्धा नाम के डाओं में लगब साड़े तीन चार साल पहले मेरे दाओं में गुरवटना होगे बर्धा में तीन किसान भूग से मर गए और चिसान ही भूग से मर था नेता कभी नहिए ज्यादा के मर जाएं अइसे नेता दों, तो कैसे हो जाने मगे गए नेता है और भूख से मरे वो किसान, तीन किसान भूख से मरे गए, महराश्टर के मुख्य मंत्री ने एलान किया, कि इन तीनों किसानों की जो विद्वाएं, उनको एक एक लाख रुपए अनुदान राशी देने की घोशना हो गई, थोड़े दिन के बाद एक कारिकरम हुआ बहुत भवे कारिकरम हुआ, बहुत जोड़ार पंडाल बना, पंडाल के बाहर बहुत बढ़िया लाइटिंग हुई, वगरा वगरा, सब चोड़ार, मुक्य मंत्री आये हेलिकॉप्टर से, तीनों मरे हुए किसानों की विद्वाओं को एक लाख रुपए का उन्हों ने तो वो विद्वाओं चेक को देखके, उनको समझ में नहीं आई है क्या कारिक का उपड़ा, जिन्दिगी में कभी चेक देखा नहीं, उन्होंने तो उनको चेक मिल गया, एक एक लाख था, अब उनकी परफ से, मेरे जैसे एक पत्रकार ने कह दिया, कि ये एक एक लाख तो उने खा नहीं, मुख्यमंठी नहीं समंध कि ये नियम नहीं है, तो पत्रकार ने मंच पर कह दिया कि लेने के लिए तो क्याश में लेते हो, देने के लिए लिए मृष्भाब ली जैसे अब तीनो महिनाये जिनोंने बहिं तक अभी नहीं देखा, जो जानते नहीं कि ब करते हैं उनको मालूम नहीं कि एकाउंट काउंट कैसे खोलते हैं उनको एक लाग का चैक मिल गया अब काय क्रम संपन्थ हो गया मेरा एक मित्र महा वैठा था उसने का राजी भई कितना है तो उसमें का आप क्यों कुछ रहे हैं मैं का भाई मैं भारत का नावेख हूं सरकार को टैक्स देता हूं यह जानने का मेरा प्राथमिक अलिकार है और अगर आप बताते हो तो ठीक है नहीं तो हाई कोट की मदद से मैं फूंशन हुआ लिए आपसे हाई कोट में पॉब्लिक इंप्रस्प्टीशन लगाऊंगा राइट तू इंफॉर्मेशन किरा फंटमेंटल राइट है और मैं ले लूँगा आपसे तब क्या होगा बदनामी होगी किर्फिरी होगी ऐसे पता दो तब उसमें का यह दिखिए तीन लाग रुपए का अनुता होगा है इसमें 27 लाट रुपए कर्श होते हैं ऐसे इस लिए देश गरीब नहीं है कि हमारी जनसर क्या बढ़ते हैं देश इसलिए गरीब है कि हमारे खून-पसीने की कमाई का पैसा हमारे ही देश के लेता जिस बरबादी से खर्च कर रहा है या तो भूस लेकर या रिश विस्तरे खर्च करके उसी ने हिंदुस्तान को डबो दिया है आप जाल कर हरान हो जाएंगे भारत देश की सरकार दुनिया में ऐसी सरकार है जिसकी आमन्दनी उसके खर्चे से बहुत कम है भारत सरकार का एक दिवसका खर्चा जानते हैं कित्मा है, राष्णपती, उपर प्रदान्ट मंत्री उसके चौरासी मंत्री फिर आठसो संसत सब्वें फिर उसके बाद 28 मुख्य मंत्री जिनकों मैं भारत सरकार बानता हूं 28 राजिपाल और चारहजार एकसो बीस धारा सब्वें 14,000 विनिसिपल कॉर्पुरेटर यह पूरी की पूरी जो प्लाटून हमारे कुछ करते हैं संसर्मा भी गाल बजाने के अलावा कुछ नहीं करते हैं और वो भी बहस ऐसे ऐसे मुद्वों पर जहां कोई जरूरत नहीं और जहां जरूरते वहां बहस नहीं तो जो बिल्कुल निकम में निठले लोग है उनका एक दिवसका कर्चा एक हजार आठसो करू आठसो क्या है महां तक का कुल खर्चा एक दिवसका अठसों अबेज रूपिया है माने देश की विवस्ता को चलाने के लिए जो लेतां पोमें लियुंत्र किया है वह एक दिवस में अठारे सो गुथ करते हैं एक साल में कितना करते हों कि अठाब अवज में 3216 नूठ क कि इतना खर्चा है, और ये खर्चा कौन देता है, आप ते को मैं देता है, आप कल बना करो कि हिंदुस्तान की ब्यवस्ता चलाने का खर्च वैसा ही हो जैसे फिलिपीन्स पे, माने आपसे कहा कि फ्रीपीन्स का राश्ट्रपती सबेरे साथ बजे से दस बजे तक खेथ पर काम करता है अपनी जीविका के लिए घुन सब्सक्रस पर करता है। कि हरे एक नेता को अपनी जीविकार चलाने के लिए महनत करनी पड़ेगी और नहीं कर सकता तो उसको ज़रूरत नहीं है नेता बनने की हम तो नहीं कहने जा रहा है कि आप नेता बनी हमारे और हिंदुस्तान की बड़ी मिचित्र व्यवस्ता है कि इस देश में जिस आदमी को आप किसी स्कूल में पटा वाला नहीं बना सकते हैं क्योंकि उसके पास चार क्लास पास का सर्टिफिकेट नहीं है उसको आप मुख्यमंत्री बना सकते हैं उसको आप हिंदुस्तान का फाइनेंस मिनिस्टर बना सकते हैं उसको हिंदुस्तान का बढ़ान मंत्री भी बना सकते हैं राश्ट्रपती भी बना सकते हैं बने जिस आदमी में स्कूल के पटावाला होने की लाइकियत नहीं है, वो हिंदुस्तान का राष्ट्रपती रो सकता है, बड़ा बिचितर्देशनु जो आदमी कही दुकान नहीं चला सकता, जिसने जिन्दकी में कभी व्यापार नहीं किया, उसको आप व्यापार मंतरी बन सकते हैं, जिसको कुछ नहीं आता, उसको चीफ मिलिस्टर या प्राइम मिलिस्टर बना सकते हैं, बड़ा बिचितर्देशनु जो दूसरों से हम बात करेंगे कि गुर्बता को देखना चाहिए, क्वालिटी को देखना चाहिए, मैं लोगों से जब चर्चा करता हूं कि स् कौन सी क्वालिटी है, जिनको आप सिर्फ बिठा के रखते हैं, आप बताओ किसी एक में कोई क्वालिटी है, कौन सी ऐसी क्वालिटी है, जिनको आप सिर्फ बिठा के रखते हुए हैं, जिनके लिए 18 अबद रुटिया रोज का आप अपने खूल मसली की कवाई में से खर करते हैं अगरेंगारीका घुबंगत करना हूद कर ना शुरू करें, धिंइट कने धां स करना है। यह घरीबी-धारी थे जड़ कर ना की घरापनीए । जनसंग आपको दोश्मत दीजिये, लोगों को दोश्मत दीजिये, देवस्था खराब है हमारी, लोग खराब नहीं होगा, लोग तो इतने अच्छे हैं, शाहिदी दुनिया में कोई देश में, इतने अच्छे लोग इस देश में, कभी भी टेक्स बढ़ जाए, चू नहीं कर दे, कभी भी विजली का भाव बढ़ जाए, चू नहीं कर दे, कभी भी रोटेक्स बढ़ गया, चू नहीं कर दे, और रोटेक्स उपर से दे और टोल टेक्स और दे ते, बड़ा मिचित रही है, मुपई से आओ, एंदा बात है, तो रास्ते भर में कितनी जगे आपको टोल देना पढ़ेगा वो तो है ही, और रोटेक्स और देना वो हए अलग से, जब रोटेक्स दे दिया आप ने कर दे पर चू नहीं करता है, फिर भी कोई बडावत नहीं करता, इस से ज्यादा सीधी लोग दुनिया में तहां मिलेंगे आप बतातो दे, जोगते। और आजादी के बात के ये नेता अपना घर बरने के लिए अपना फरिवार बरने के लिए देश को दाओं पर लगा सकते हैं देश की अस्मत को दाओं पर लगा सकते हैं देश के स्वाभिमा से सौधा कर सकते हैं देश के आत्मसंवान को भी देश सकते हैं तो कितना बड़ा फरट है 1947 से पहले के भारत में और 1947 के बाद के भारत में इसलिए मैं कई बार तो लोगों से कहता हूँ कि आजादी आई है लेकिन वो कही खजूर में अटक गए यही जरूर लेकिन खजूर में अटक गए हम तक नहीं पहुंचे आजादी हमने कहां देखी हम तो वो ही ब्रश्टाचारी भारत देख रहे हैं जो अंग्रेजों के समाने में था मेरे पास 1930 के कुछ दस्ता वेज है 1930 में हमारे यह संसत चला करती थी और संसत की यही बिल्डिंग हुआ करती थी जो आज भी है 1930 के दस्ता वेज है जिसमें भारत सरकार ने बजट पेश किया भारत सरकार माने अंग्रेजों की सरकार तो अंग्रेजों का वाहिसराय बजट पेश कर रहा है 1930 की घटना बता रहा हूं आपको 27 फरवरी 1930 का दिन संसत में बजट पेश किया जा रहा है तो बजट क्या है वो आपको बताता हूँ 130 करोड रुपय का बजट है आप जरा ध्यान से सुनना 1930 के आंकड़े हैं 130 करोड रुपय का टोटल बजट है जिसमें से 110 करोड रुपया पगार का खर्चा है 1930 की बात बताता हूँ तो जब अंग्रेजों का साशन चलता था तो 130 करोड के बजट में 110 करोड रुपया पगार का खर्चा होता था अब काले अंग्रेजों का साशन चलता है आप देख लो 3.5,5 करोड के बजट में या 3.8,000 करोड के बजट में 80 टका खर्चा पगार या विदेशी करजे के ब्याज का खर्चा कोई फरक नहीं है आजादी के पहले के भारत में और आजादी के बाद के भारत में आजादी के पहले भी बजट का पैसा विकास पे खर्च नहीं हुआ कभी दे आजादी के बाद भी नहीं हुआ पगार का ही खर्च सबसे बड़ा खर्च है और जो व्यवस्था अपने पगार पे ही अपनी आमंदनी खर्च कर ले वो व्यवस्था बहुत दिन चलती नहीं है वो तूट जाती है डूप जाती है वैसे हिंदुस्तान की व्यवस्ता टूट रही है और ढूब रही है अब तो हिंदुस्तान की सरकार की यह हालत हो गई है कि पगाल का खर्चा निकालने के लिए भी कर्ज लेना पड़ा है कोई भी प्रदेश की सरकार समय से अपने करमचारियों को वेतन नहीं देपारे है जो इंडुस्तान का नंबर एक प्रदेश हुआ करता था, «Industrial State» माना जाता था, वहां की सरकार अभी जुलाई में दे रही ही। मार्च के महीने की पकार अगस्त में ने ने अप्रेल के महीने की पकार सितंबर में आयोगी। महीं के महीने की पगार एक्टूबर में धुरी यहालत महराश्तु उज्जराद के इससे हुआश बेहतर निया। उत्तरप्रदेश के इससे भी जादा प्रभा एा। विहार की कलबाना नहीं कर सकते 언हार है। विहार में तो तीन तीन बरस की पगार इस बरस बिली, तीन बरस जूनी पगार इस साथ बिली ये विहार में है, यूनिवरसिटी में पढ़ने वाले प्रोफेसर्स को और टीचर्स को तीन बरस पहले की पगार इस बरस दिया है विहार सकता है, ये इस्तिती हिंदुस्तान के स तूम का विधार का करजए के बियाज में चुपा रहे हैं। कि बिश्च जरब ऑफ़ का करजे के बियाज में जाए वह देश का विकास कैसा। कर्च के लिए ब्याज के लिए कर्च ऐसे दुश्चक्र में हम पसे और कोई-कोई सरकार तो पूराने ब्याज के लिए ब्याज के लिए नया कर्च ऐसी परिस्थिती देश कोई-कोई समय ऐसा भी आया है इस देश में जब सरकारों के पास एक पैसा नहीं पचा खजाने में तो जो reserve fund है gold का suny ka 1991 उसके बाद p.m. जिसमा राओन भाज़न समय ऐसी परिस्कति देश है ऐसी भ्यंकरार्फिक परिस्कति है उसके बाद एक दूसरा हिस्दा और है इस देश हिंदुस्तान की सरकार लेकिन 10 बरस रोजगारी इस देश में करें हर बरस रोजगारी खर्म होगी 1991 बांगवे में जितने कारखाने हमारे देश में चलते थे उसमें आज 6.5 लाख कारखाने कम हो चुके माले 1991 से 2002 तक हिंदुस्तान के 6.5 लाख कारखाने बंग हो चुके रोजगारी बड़ नहीं रही है बड़ाता रखाने आप जाओ, गुजराद में कोई भी G.I.D.C. में गूंकर आओ मैसाना की G.I.D.C. हो या हालोई चूँ कलोल की G.I.D.C. हो या एहमदाबाद की बड़ोद्रा की हो या सूरत की कोई भी G.I.D.C. में गूंकर आओ सित्तर कका फैक्टरिया बंग कही 80 तका फैक्टरिया बंग कही 50 तका फैक्टरिया बंग और फैक्टरिया ये बंग क्यों हो रही है इतनी बड़ी संच्च्या है एहमदाबाद की सब कापड मिले बंग पड़ी है सूरत में कापड मिले बंग हो रही है मुंबई की कापड मिले बंग हो रही है सब फेक्ट्रियां जो कभी kemicals बनाया कर दी बन पड़ो। माफी में जाओ सबАD करने दोजार फेक्ट्रियां बन पड़ो। 한 G Clearly में जाओ धरूश में जाओ महां फेक्ट्रियां बन पड़ Tekst सब्सक्राइब का प्रक्राइब कर сейчас कि बाता है तो आपकी पयंट में बन烦 lastsक्तिन का कि आपके देशि की स्वधेशी माल से सस्टा पर देशिया ना ओ Judy कि उतर भी कर दिया। कोई परदेशी माल पर zero custom duty है हर एक परदेशी माल पर सरकार में tax cut किया है कम किया है इसलिए परदेशी माल सस्ता है दूसरी तरफ क्या हुआ जिन देशों से माल आकर भारत में विक रहा है वहां के देश की सरकारों के एक subsidy बहुत बढ़ा दिया चाइना की सरकार में एक्सपोर्ट सबसिडी बढ़ा दिया अमेरिका की सरकार में उससे भी जादा बढ़ा दिया जापान में सबसिडी बढ़ गया यूरोप के देशों में सबसिडी बढ़ाया अब वहां सबसिडी बढ़ रही है एक्सपोर्ट के नाम पर और यहां सरकार सबसड़ी खतम कर रही है या कम कर रही है और दूसरा यूरोप और अमेरिका में जो rate of interest है bank का वो बहुत ही कम है इस तो में net rate of interest 1.5% है पूरे अमेरिका और यूरोप और यहां जो net rate of interest है वो 12-14 ब्यास के बीच में है मानि कि आप अगर धंदा करना चाहूं किसी बैंक से करज लेना चाहूं तो 12-14 ब्यास देणा पड़ेगा अमरीका में कोई धंदा करे chose तो बयाज पर अउज़ो डॉलरकश मेलेगा तो वहां अग्षू टाका ब्याश पर आउजो डॉलरबोट उनके आप बेंग का रेट बहुत कम है, उनके आप सबसे जादा है, उनके आप विजली का भाव दुनिया में सबसे कम है, चाइना में अगर आप एक्सकोर्ट करने के लिए माल बनाएं, तो निव पैसा यूनिट की विजली बड़े आराम से लिए जाए है, और यहां गुज कमपुटिशन हमेशा लेवन प्लाइंग फीर्ड पे वबाग वा हिरा, फो निव पैसा यूनिट की विजली है, और दूसरे देश में पाँच ठाथ यूनिट की विजली है, कहां से कमपुटिशन कर Them में एक देश में डियर का रेट अप इंट्रेस्ट है, और देश में ब मजदूर बेकार, वेकार है तो बेकारी वड़ रही है तो पर्चेजन काम कम हो रही है तो डिमांड कम हो रही है तो बंदी आ रही है। अगलती कि मसा हुआ है। जो बंदी आजद due कि मुझें रडार कटी कि कि परसी कामा नए घुकिल Maaarm कर्मंदी है वो चाहिए बात बनाने वाला सेलुन चलाने वाला नाई हो या टाटा बिर्णा डाग्मिया जैसा कोई बड़ा उद्योग पर दिया है अब इन लोगों से बात करो कि बंदी क्यों है तो यह नहीं समस्ता लेकिन मंदी है कोई-कोई भुड़ा-बहुत समस्ते तो है इस्ते ज्याधा कंजम्शन हो नहीं है हमारे यह दो कर रहे थे उनकी पर्जेजिंग कर रहें कि ताकत रखते थे उनकी जेब में पैसा नहीं है कि वेकारी पड़ी है तो इसलिए मंदी आई है और इस मंदी में लाखों क्रोड़ों रुप्या लोगों का डूप लिए है वो है शेयर बाजार आप जानते हैं कि दुनिया में ये सबसे खतरनाख चीज है जिसको शेयर बाजार जाए ये शेयर बाजार इत्वी खतरनाख चीज है लाखों करोर रुपिया ये ड़कार जाता है पता ही नहीं चलता है और शेयर बाजार में ढूबा हुआ कोई भी पैसा कभी किसी प्रोड़क्टिव काम में आता नहीं लोग शेयर खरीटे हैं ये खर्पना करके कि किसी दिन हम करोड़ पती हो जाएंगे लेकिन लोगों को जानकारी नहीं है कि वो एक मिनट में ही रोड़ पती भी हो सकते करोड़ पती होना है कई हिंदुस्तानी जो अमेरिका में एक बरस पहले तक करोड़ पती हुआ करते थे वा जो सड़क पर ख़ए किसी होटल में पहले की नवत नहीं करें कई डिपार्टमेंटल स्टोर में पैकिन का काम करें ऐसे आलत हो गया है इंडुस्तानी ओगे जो अमेरिका में शेयर बाजार कभी भरोसे की चीज़ लेकिन उसी में सबसे जादा पैसा लगाया जाए लोगों ना तो उठ़पादन पढ़ता है ना रोजगारी लाता है ना किसी देश के ग्रोच रेट को घुता है शेयर बाजार का सारा आपसार जो हता है एक सटे की तरह से और एक जुए की तरह से और जिसका देश की अर्थप्यवस्ता में एक टकावी फॉन्र्वस्के वह हमाहरे चिस्तती देश की बहुत खराब है क्या करना चाहिए कोई विकल्थ है क्या इतनी बहें पर बीमारी देश को लग गई है जो cancer से भी जादा खतरनाख है इसके बारे में आपके पास कोई विकल्थ है क्या मैं लोगों से बहुत विरम्बता से कहता हूं की भाईयों, दुन्या में ऐसी कोई बीमारी ने जिसका ङिलाज है। ऐसी कोई समस्या में जिसका समाधान नही magnets है। भात County में इतनी सारी समस्या यह सबास्याने लिएम्लास्षाण समाधान है।u कि tu आफ समाधान जोलने वाजे में संकल कितना बड़ा ह।u भारत की कितनी बड़ Vermasya की समस्या प्रस्थ यह है कि आप में और कुझने की समाधान को दूसतान की बढ़िजटार की समस्या है। जिसके बारे में ने आप से कहा कि स्विस बैंक में लाखों करोना रूपया डूपा है। लोग पूछते हैं इसका क्या समाधान है। इसका बहुत सरल और सीधा समाधान है। समाधान ये है कि भारत के लेताओं ने जो पैसा लूटा है। स्विस बैंक में ले जाकर जिसको ज जgens ब्लेक मनी है अगर हम उस कानू venerd ने इस निया इश्च के प्रयोब करें इस्तेमाल करें तो यह सारा पैसा तु सभाइन कानून कारें मैंने आप से का सिर्च लेक मनी रखा जाता है तो हमारे जो पैसा इस विश्वी बेंग पर ढूमा है, अगर इस पैसे को हम वाइट पनी डिकलेर करें, तो ये सारा पैसा भारत में वापशा सकता है, और वाइट पनी डिकलेर करने के लिए क्या करने की ज़रूरत है, आपने थोड़े दिन पहले देखा होगा, हमारी संसद अगर इसी तरह का एक जोइंट सेशन किया जाए संसत का और राजी सभा लोग सभा दोनों का और उस अदिवेशन में ये वहस किया जाए कि स्विस बेंक में रखा हुआ जो पैसा है वो भारत की राष्ट्री असंपत्य है वो वाइट मनीन है वो नैशनल प्रापर्टी है और उस पर वोट ले लिया जाए और समर्थन में अगर ज्यादा वोट पड़ जाए तो सारा का सारा पैसा स्विस बेंक से वापसा सब्सक्र लोग जो आप जैसे मेरे जैसे करोरों की संखान भारत सरकार को मजबूर कर कि आप संसत में कानून लाइए और जिस तरह से आपने पोटा अधिनियम बनाया वैसे स्विस बेंक के पैसे को नैशनल प्रापरटी डिक्लेर करिए राष्ट्रे संपर्थी गोशित करिए वाइ लिए पर्समफर आप उप्रोट हेहा तो उनके नियम का फाइदा उठा यू तो आप उस पैसे को ऐसा करो गडिबら लाइन लगा के बाइए बैड़ ताड़ चार लाट रुपया हर गर ग्रीब को मिल जाये वा डेख लूट और अवर तो यहां कंग में liberu तो जो करना करो कुछ नहीं कर सकते तो बैंक में डिफॉसिट ले और अगर गरीबों को नहीं बाटना चाहिए तो बारत माता के नाम से फिक्स डिफॉसिट कर लो तो एक बरस का व्याद इतना है कि पूरे देश का बजट उससे चल जाएगा किसी से टैक्स लेने की ज़रूर पर टैक्स लेते हैं, टैक्स पर टैक्स लेते हैं, कोई ऐसी इस्थान नहीं जो बिना टैक्स के वह इस देश में है, मनोरंजन पर भी टैक्स है, दुनिया में बड़ा विचित्र देश है, एंटरटेन्मेंट करो उसका भी टैक्स दुआ, मानि मजा लो उस पर भी टैक्स ह आनन्त भी नहीं जाए सकते बिना टैक्स के यह बड़ा भी चित्र नहीं है थोड़े दिन में आप कोगे मैं थूख रहा हूं इस पर भी टैक्स दे तो कुछ को कि टैक्स की को कोई लिमिट नहीं है जो देश में मजा देने पर मनोदंजन करने पर टैक्स लगता हो उस देश म थूखने पर भी लग जाएगा कोई है चलने पर भी लगा देंगे मैं अभी एक दिन मंद्रा आप देया था ब्रेंपे स्टेशन के बाहर निकला यूरिनल पे गया यूरिनल से बाहर जैसी निकला तो एक आदमी आलिया थैन लगा लाओ जो रूपर टैक्स मैंने का भाई क तो इन नेताओं का तो कोई भरोसा निए कि पेशा आपकरो इस पर भी टैक्स दे दो चल रहे हो इस पर भी टैक्स दे दो धूख रहे हो इस पर भी टैक्स दे दो तो यह सारे के सारे टैक्स लगा रहे हैं नेताओं का क्या कहना इसी दे विकास हो रहा है मैं यह कहता हूँ तुमको पैसा चाहिए, टैक्स लेना बंद कर दो, स्विजबंक पर रखेंगों पैसे को भारत में बगा दो, इसी पैसे को पैसे को बैंग में फिक्स डिपाउजिक में टाल दो, इसका एक साल का भ्याज ही इतना है कि फूरे देश का प्रजेट चलिए, टैक्स लेकी और हिंदुस्तान में आज आप पूरी एकॉनोमी को जिरो टैक्स करो, और पांच साल के बाद ये देश अकर न सोली की चुड़िया हो जाए, तो आप जो कहो मैं हार्पे को सही है, मात्र पांच साल में ये देश सोली की चुड़िया हो जाएगा, कैसे हो जाएगा, आप द लगा देगा, सो है तो हजार देगा, माले जिसके पास जितना पैसा है एक साथ इन्वेस्ट करेगा, और मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट अगर प्रोड़क्शन में आज आए, तो हिंदुस्तान की प्रोड़टिवीटी को कौन रोब पाएगा, और हमेशा तो पिर बहुत सारा असेक्स भी पैदाओंगे संपत्ती आएगी फिर उसका डिवीजन करना है डिस्रिब्यूशन करना है वो ये काम रहे जाएगा बाकी कोई प्रड़ा काम है नहीं तो बहुत आठान समाना है कोई मुश्किल है अब प्रश्णी है कि अगर संसर में ये करने लगेंगे कि वोट आपको रतम मिलेगा जब स्वीज बैंक के पैसे को राश्क्री हसंपत्ती जाहिए करो हिंदुस्तान की हर पार्टी शुतुर्मूर्थ की तरह से आपके सामने कड़ी हो जाएगी आप को करें हिंदुस्तान में जब छोटे-छोटे मुद्दों पे जब आप चालीस साल से जब आप बना बन रहा तो मैंने का जगे दिखा दो कि जगे कोई नहीं करपना में बन जाए तो मैंने का कैसे बनता तो उसने का जो भी धारा सब पर आता वो कहके जाता है कि मुझे वोट दे दो मैं टाउन बना था और 40 साल हो गया अज तक टाउन बन रही पाया नहीं पर दे लिख रहा एक बूसरे भाई ने मुझे कहा नहीं के राजी भाई अभी एक बात और सुझ कि जब यहां धायर सबी चूकड़ी में आता है तो टाउन हो बन बाता है और यहां का सरपंच जब चूकड़ी में खड़ा होता है तो बस इस्टेंट बाता है और वो भी 40 सांसे बंदा है वो भी देखो आप यह वासिस्टेंट सामने हैं और जाओ नकात रहाना में आप साइट कई बार में वह वहां का बस इस्टेंट पिस देखके धया आदि इतना पड़ा गाऊ है कैसा फटीचर पसिस्तेंट है लेकि कि दो 40 बर्से बन ग हर सरपंच का मुद्दा है बस इस्टंट बनाओंगा वोट दे दो और नखर रहा कि जंता इतनी बोली भाली की तेदे कि चालीस बरस से चांप लुद्धा तो अब जंता ही अगर यसी है अपनी तो अब तो जंता को पर देने की जबुत है आप लेतां के लेताओं से हिसाब मालना शुरू कर दो हिंदूस्तान के लेताओं का चान पख़णा शूरू कर दो यह सब सीथे होगा आप उनसे कहो कि तुम को वोट चाहिए, बले तुम भाजपा के हो या कॉंग्रेस के, हजूरिया के हो या खजूरिया के, हमें इससे कोई मतलब नहीं, हमें मतलब है कि स्विस में रखा हुआ पैसा राश्रिय संप्रती जाहे करोगे या नहीं, करोगे तो वोट मिलता है नही को तीवी पे आएगी, और देख लेना कोन कोन संसर सब विरोध कर रहा है, जो विरोध कर रहा है वसूसी का पैसा, सुइस में परसीदी सिपा और जो समर्धन गए उसका ने, पता चलिए कोन प्रश्टा चाहिए, हमने आदादी को चाहँ आंदुलन की तरफ से, इस मुद् मिरसे देख के हजारों मेरे पैसे Seasonlled करता है, दाओ जाूं में 200,000,000,000,000 गों से सघीमकर है हमार अलक्षा है कि हम 2-3 करोड़ सही लेने केपा संसर के सामने यह बात ले जाने वाले है और संसर से अपेई करने वाड़े हैं, हिंद्व सांसर के करोड़ों दो की मानग है, उससे देश का बहुत सारा विखास का काम हो सकता है, गरीबी गुपणी दूर हो सकती है, आप पुछोगे दुनिया के तभी किसी देश नहीं ऐसा किया है, चार देश ऐसा कर दो है, एक जेहरे नाम का चोटा सा देश है अप्री काम, उसने किया, फिलिपीन्स नाम का इक नेपाल की सरकार ने संसक में विदेख लाया, और विदेख ये था कि जब से नेपाल के राजाशाही टतन होई, गणतंत्र आया, लोगतंत्र आया, डेमोक्रसी आया, उस दिन से लेकर आज तक जितना भी पैसा स्विस्टमें गया, उनेपाल की आश्क्ति के संसक्ति की, 19 में लिदेख नेपाल की संसद में बेश माँ, 23 नामपर को इस पर वोट हुआ, वोट में 4 संसदों ने विरोध में डाला, बाकी सब ने समर्तन में डाला, पता चले काई नी, 4 संसदों का है, बातमार कानूर में ऑन गया, कानूर पन आश्क्ति के एक हफते के अंदर नेपा कि अब नेपाल की शरकार को प्वाश दोलफ एक वस्ते के अंदर बिभिख थिर चोटा नेश कर सकता है। जिसकी आभाई आपके प्रदेश की आभादी से भी कमनें। का विज्यरा की आभाती नेपाल कर सकता है जो एक सो पांच करोड की बस확 extract है। संकल्ब शाहिए नहीं कि यहां इसंदान्ने बादमें वालों को इस पाई है संकल्ब की अगर देश के सुप्रीम और याद करो जब यूड़ा भूटा लाग हुआ इक सो तेटीस करोर रूपय का गोटा लागता सारा मैसा स्विस्वेंग में जबा हुआ एक नया पैसा यूरिया भारत में नहीं आया तब सुप्रीम गोट ने ये जज्ज्मेंट किया था कि सारा का सारा पैसा जो यूरिया गोटा ले में भारत से बाहर लेया वो भारत की राश्ट की ये संपति है और आपको माईनी है दो किष्टों में 130 करोड रुपा इस विज्जर ये से बापस भारत मैं आया एक बार 170 करोड रुपा आया फुसरी बार 16 करोड रुपा आया पूरा पैसा भारत राकि member अब यूरिया गोटा ले का पैसा आ सकता है तो 4 गोटा लेका भी आ सकता है वो फोर्स गोटा लेका भी आ सकता, यहूं गोटा लेका भी आ सकता, बोई भी गोटा लेका भी आ सकता, और सीरा सा सिंधान दें, यूरिया गोटा लेका पैसा राश्क्री ये संपर्ती, तो सब गोटा लेका पैसा राश्क्री सकता, करने वाले लोग चाहिए, सुप्रीम को को लगना चाहिए कि आंध नहीं कोई मजग नहीं कर रहा है करोडों का इसने इंवाउल्मेंट उसमें ग्रैविटी दिखनी चाहिए उनको लगना चाहिए इस बात के लिए ये कुल्ष है तो सुर्साइब काम करें hearing मोई आस्डे से हमगेज़ा प्रेस है आप जानते हैं लरे डेश्मेर बहुत टोंड पर athletics देश के अंदर, बाहर की बाद की मगचा, और ये दसला करोड कालर देदक ए यह हुआ है, इंकम टेक्स के खानून के खानून, अब ईखने है कि आपने एंगर सा रुपया कमाया तो उसमें से 35 रुपय आप गेंस ने दो तो 65 रुपय आपका वाइट बैट बनी है और आपके में नहीं दिया तो पूरा का सौ रुपया ब्लैक मनी यह यह है in context का कानूँ अब आप मुझे बताओ दुनिया में कौन सा note black and white हो था money तो money है black and white तो नहीं कोई note मैंने ऐसा नहीं देखा जिस पर आदे में लिखा हो black और दूसरे आदे में लिखा हो white note को note money तो money black and white तेखे यह तो थानून ऐसा है जो पुछ धन को black बनाता है। तुछ को white बनाता है। और black कैसे है रुपई कैसे है। सो रुपई आप कमाओ। फैंंतीस रुपई सरकार गोतो तो बचा हुई को पैंसर केंट रुपई है। और नहीं दिया तो पूरा 100 black है। कि और इसी के चलते 10 लाग करोर रुपए आता है लेट मनी का और यह क्यों आता है क्यों कि इंकम टेक्स डिपार्टमें पूरी थाकत लगा के भी टेक्स नहीं पसूल पाता है तारण उसका यह है कि हिंदुस्तानी आदमी इंकम टेक्स देना पसंद ही नहीं करता है मैं इस देश में से कई लोगों को जानता हूं और कच्छी लोगों को जानता हुआ जो एक दिवस में एक लाग उपया दान देते किलिकिन इनकम टेक्स कभी नहीं पूरी इस ही कच्छ के वेरे एक वित्र है मुवबई के रहते वो रोज शाम को एक लाप उप्या दान करना लेकिन इंकम टेक्स की चोरी करने के लिए चार चार्टेड एकांटेंट उनके पास हैं हमेशा पहला है वो चारो चार्टेड एकांटेंट उनके यह साथ करते हैं सब्सक्राइब करना कैसे चोड़ी करना कैसे एक दिन मैंने उनसे कहा कि आप रोद एक आप उपर दान देते हैं यही परसा इंकम टेक्स में कुछ नहीं देते हैं तो बहुत राजीबहई भारतिय असकृति के अमसार खुपात्रों को कभी डान नहीं देते हैं मोषाला बना रहा है वो पांजरा पोर बना रहा है, वो ताला बांध रहा है, वो पुए पोद रहा है, वो सड़क बना रहा है, वो हॉस्पिटल बना रहा है, वो स्कूल बना रहा है, आप बताओ क्या नहीं कर रहा है। बस इतना ही तो है कि अराम कोर नेताओं को नहीं दे रहा है। बागी कोई भी काम को कर रहा है। तो मेरे साथ तो थीकी कर रहा है। सरकार है जो गलत खानू लेकर बैठी हो नहीं। एक थोड़े दिन पहले मां Income Tax Commissioners के Conferences में गया, Income Tax Officers की Conferences. मैंने उन से का कि आपका Department नहीं हो तो बारत में Black Money हो नहीं है। तो कहल दो क्यों मैंने का Income Tax Act है इसलिए Money Black है, Act अटा दो Money Black होगा नहीं। आप पानू नटा हो तो मनी कहाँ सब्लेगोगा सब्टीप्लाइट है केला कि बात तो आपकी साही है तो मैंने का इपांटमेंट बंद करो तो केला कि सरकार का खर्चा कैसे चले अभर से जाधा हम देदेंगी सरकार इंपमट्रेक्स में एक साल में जितना लेती है उससे दो धाई गुना ज्यादा मैं दिन्वा सकता हूं वारत सरकार को अगर सरकार इंकंप्लेक्स डिपार्टमेंट बंद कर दे और दान मांगना शुरू कर दे क्योंकि हिर्दुस्तानी आदमी दान देना पसंद करता टैक्स नुट सरकार ने दान मांगा बिल जाएगा तार के लिए उत्वा सरकार ने दान मांगा बिला कि नियुदा इस हुझना पैसा दान में आता है कि उसकी कलपड़ा नहीं चल सकते इस का जियुत एक भारत का आदमी दान सकता ख़ती है तो सड़कार दान ही ले ना टैक्स पन कर दे है तो हो कहें देहिंत के निवे करी आप चिलाएंगे कैसे डिपार्टमेट को बहुत स्राल है इंकम टैक्स डिपार्टमेंट का नाम कराταको इसको दान ले और डिपार्टमेट करा अधिकारियों अभी दी जाती है, टैक्स बसुं लंगी, फिर ट्रैनिक दे तो दान मांगें. और इन अधिकारियां को जब दान मांगें की ट्रैनिक हो जाएगी तो पहले पोन करेगे, सेट जी आउं क्या, आप पुरसत में है, जयादा दान चाहिए देश के. अब बताओ जे रितनी विनमरता से आपसे कूल में बाग करें आप कैसे माना के हैं इंदुस्थान में विनमरता से मागो कुछ भी मिलता है दादागीरी से एक नया पैसा नहीं मिल सकता ये इंकम प्रहच डेपार्टमेंट दादागीरी करता है इसलिए money black है, अज़र ये लादागिरी बंद कर दे, कोई money black हो दे सकता इसके है। और मैं तो वैसे भी इस बाद का हिमाइदी हूँ, income tax department जितनी जलती हो बंद कर देना चाहिए, क्योंकि अंग्रेजों का खुला होगा डिपार्टमेंट ना थी। अठाहि में अग्रेजों के अंग्रेजों की कल्पना ये थी, बाद के नाग्रेजों से जादा से जला टेक्स मसूलना पा कि ये बरवाद हो जाए, अंग्रेजों आवाद हो जाए। इसलिए ये बनाया, हम बंद कर रहा है इसलिपांट में को, और सरकार चलाने के लिए सरकार तो पैसा चलिए तो दान में ले ले सरकार, देवतिवस मैंने हिसाब जोड़ा, कि रोज हर आदमी दो रुपए भी बान करें, देश के लिए, दो रुपए में चाय का प्याला भी लेकिन मैं दो रुपए मान के बात करता हूँ, हर व्यक्ती रोज का दो रुपए दान करें, तो एक बरस का दान लगवख 76,000 करोण रुपए आदा है, 76,000 करोण रुपीज, और टोटल इंकम टेक्स का करेक्शन एक वर्ष का मात्र 35,000 करोण रुपए है, 35,000 करोण सरकार परसूर्ती है, उसमें लाखों करोण का ब्लेक मनी बन जाता है, और मैं कहता हूँ कि एक नया पैसा ब्लेक मनी बनाओगा, 76,000 करोण तो ऐसे मिल जाएगा, इंकम टेक्स से तो बना जाता है, बस करना ये है, कि 1961 और 1861 का जो खानून है, इंडियन इंकम टेक्स रैक्ट, इ समर्तुशाली होने का एक और एक कारण है, सुट्जर लेंड में इंकम टेक्स नामका कोई कानून ही नहीं है, सुट्जर लेंड में कोई भी इंकम पर टेक्स नहीं, इसलिए वो देश इतना समर्तुशाली है, पच्छास साल पहले सुट्जर लेंड जुनिया में सबसे अच्छा से अच्छा उद्यों परती नहीं करता है तो सुर्जरलेंड अगर बिना इंकम टेक्स के संदुदुशारी हुआ तो आप क्यों नहीं हो सकते हैं और हमारे यहां को चानक के जैसे अर्दुशास्त्री हुए जो कहा करते थे कि प्रजा के ऊपर अधिक्तम टेक्स पा कि सुर्ण कि सिस्टम को सरकार अगर सरल करे और मैं तो इस माननेता कहूं ऌना मंटीपल संथमां पाने संड़ ने यह अर्म लाण तो भी हटा दू पक साल के लिए जिरो टेक्स कर उ कुरी को में हो इन्दुस्तां तो नहीं से कहीं मुझा है और यह बी कैसे हो सकता है आपके और against negative यह विशां कम ए़ैब लिफित है उसी तरह से नहीं फी हो सकता है आपका क्यूए रखे abbiamo सब्सक्राइब कि इसी तरह से एक तीसरा चोड़ा सा काम किया जा इस देश में कि भारत देश में इस समय 34,000 ऐसे कानून हैं जो देश की जनता को हैरान और परिशान करने के लिए बनाएगा तो हमारे देश में बहुत सारे लोगों को सची आजादी कोई जाए कानून कैसे हैं हैरान परिशान करने वाले एक उधारन दुख मैं अभी थोड़े दिन पर ले उडिस आ गया वहरामपूर नाम के एक नगल वहरामपूर में किसानों का एक संभिलन था उस संभिलन में कुछ किसान आये उन्होंने मुझे क पानि नहीं आता है और जब हमारा चोखा पककर तयार हो जाता है तभी नहर में पानी छोड़ दिया दीन मिलता और जब हमें जरूरत नहीं दो पानी भ्यवकर होता है तो मैंने पूछा ऐसा क्यों है तो उन्होंने का कानूने तो मैं मिला इर्रिगेशन डिपार्टमेंट में गया एक इंजिनियर से मिला मैंने उसको पूछा ये क्या नहीं है आपका कि जब किसान को खेरुत को पानी की सबसे ज़्यादा जरूरत है आप पानी छोड़ते नहीं और जब उसको पानी लगता नहीं तब ही आप पानी छोड़ते नहीं तो उसमें कर आजी बई मैं क्या करूँ 1910 का बनाया हुआ एक कानून है जो आज भी चल रहा है अब मैंने उस कानून के हिस्ट्री निकाली कि 1910 में ये कानून कभी लगा था तब 1910 में हुआ ये था कि ये उडीजा बंगाल का हिस्सा था आप जानते हो बंगाल का हिस्सा था बंगाल पूरा का पूरा उसमें उडीजा आता था आसाम आता था नागलेंड, विजोरम, वणीपूर, त्रिपुरा, सिक्किम ये पूरा का पूरा बंगाल होता है आप जानते हैं बंगाल में बढावत हुई, बार बार बढावत हुई, अंग्रेजों के खिलाब विद्रोग हुआ एक बार तो अंग्रेजों ने विद्रोग को बुचलने के लिए 1905 में बंगाल का बढारा कर दिया जब 1905 में अंग्रेजों ने बंगाल का बढारा किया, उस बंगाल के बढारे के विरोध में जिसको बंग बंग कह दे थे बंग बंग के विरोध में महर्शी अर्विन्टो गोष ने जबर जस्त आंगोलन शुरू किया उदर महर्शी अर्विन्टो गोष ने आंगोलन शुरू किया बंगाल में इधर उत्तर भारत में आंगोलन शुरू किया लाला राजपस राएने और इधर आंगोलन शुरू किय और दो लोग मानेति लगों महाराष्ट अब ये तीनों नेता हुने जवर्जस्ट अंग्रज्चों के गिलावां दोनन किया उस आंधोरत में लावागों लाव खिसान भी शा घृतल अगर्जों की बंगाल जो सरकार है तो वहां पर उस सरकार में किसानों को प्रतानित करने के लिए ये कानून बनाया कि जब किसान को पानी की जरूरत हो तो पानी मिले नहीं और जब जरूरत नहीं है तभी पानी रहे नहीं ये कानून तब का बनाया हुआ आज तक हिंदुस्तान में चल रहा है जिसको किसी ने बदलने का आज तक सोचा न और ऐसे कानून इंजिटस्तान में कित्ने में आपसे बताऊं जो आपके उपर अप्यरम के अрахार करने के लिए ढाइंगा आपको तो सुनकर हैरानी लगेगी, आप हिंदू है, मैं हिंदू हूँ, ये दोनों के लिए तरह करने का काम भी अंग्रेजों के समय के बनाएवे कानून क्या आता हुआ। आप भारत के नागरिक हैं या नहीं हैं, इसके लिए एक कानून है जिसका नाम है Indian Citizenship Act, वो Indian Citizenship Act अंग्रेजों के समय का बनाया हुआ। आप के पास राशन कार्ड है और आप राशन कार्ड होने के बाद ही वोटर हो सकते हैं और वोटर होने के बाद ही बोनाफाइट से जीजन माने जाते हैं। आप जानते हैं ये राशन कार्ड का खानून अंग्रेजों के ज़़ाने का बनाया है। उनिस औचीयालीस में बनाया था यह पान दोगा। आप हिंदू हैं मैं हिंदू हूँ यह 1935 में अंग्रेजों ने तयकी गई डेफिनेशन की आधार पर है। कौन इंदू है कौन मुसल्माने कौन इसाई है कौन कृष्टियन है। ये अंग्रेजों की तैकीगी definition है, हमारी नहीं है, हमारा citizenship act अंग्रेजों का बनाया हुआ, हम इंतु है नहीं है, वो अंग्रेजों का बनाया हुआ, हमारे देश का police का कानून जिसको Indian police act कहते हैं, ये इतना अत्याचारी कानून है, मेरे परिवार में, मेरे पिता जी के को जंगरा रहा, कि ये कानून कैसा है आपका, कि कोई भी police वाला आपको डेंडने से मार सकता है, पित सकता है, आप उसका डेंडा भी नहीं पकड़ सकते हैं, अगर आपने डेंडा पकड़ लिया, तो case आपके खिराफ बनेगा, पुलिस वाले के खिराफ में क्या case बनेगा आपने पुलिस वाले को उसकी duty करने में बाधा पोचा ही, इसका case आपके खिराफ बनेगा, आपने उसका डेंडा पकड़ लिया, माने को अपनी duty कर रहा था, duty क्या है, आपको पीत रहा था, वो उसकी duty है, आपने उसको रोट लिया, तो आप गेल में चाहिए, पुलिस वा वाले को right to defense नहीं है, इससे ज्यादा अतिया चाहर दुनिया में क्या हो सकता अतिया बताओ, एक democratic civil society में, जिसमें हम मानते हैं कि हम प्रजातंत्र में लेते हैं, हम मानते हैं कि बहुत अच्छा समाज है हमारा, 55 वरस हमारी आजादी को हो गए, लेकिन एक पुलिस वाले का लेंडा नहीं रोक सकते हैं आप अपने उपर पढ़ने से, इससे ज्यादा गुरामी क्या होती है दुनिया में, आपको तो इसका दर्व नहीं है, मुझे इसका दर्व है, क्योंकि मैं बहुत बेंडरे खाचुका हुँ नहीं है, और सिर्फ इतना ही नहीं है, इसके भी मने कर दो कि आपके पासपोर्ट पर लिखा हुए। पुछा यह कानूं कभ से हैं तो अठाइसो साठ से हैं आज तक बदला नहीं कभी किसी सब्सक्राइब वैसे का वैसा ही पुलिस में वालों से भी बात करता हूं वो भी है रहां परेशान है वो कहते राजी वाई पुलिस मेंवल की अलुसार हम चौहाइज घंटे के करुशादी है बात कुई कुल सही है पुलिस ऑफीसर ओन्टी फॉर आवर्स ड्यूटी पर रहता है हमेशा पगार इल्टी आर गंटे के ड्यूटी पर रहता चौटीज गंटे मुखुब परेशान है क्योंकि पुलिस में बढ़ता है वो भी खुश नहीं है इस कानुन से हम भी कुछ नहीं है लेकि बदलता नहीं है ये पादानी क्यों नहीं बदलता शायद बदलने की मंशा लिए क्योंकि नेताओं को क्या रखता यहीं पुलिस हमारे काम आती है जब वो सब्ता में होते हैं तो यह पुलिस गंटा चलाने के काम में उनहीं के लिए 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 मुस्लिम मैरिज एक्ट है ये तक तुब जोका बनाया हुआ ऐसे 34,000 कानुन है अगोज जब तक चले लिए तब तक कोई स्वराज आने वाला नहीं है आप शाहिद जानते नहीं हिंदुस्तान में एक इंडियन सिविल सर्वेसिस एक है जिसकी आदार पर कलेक्टर होता है बजिस्ट्रेट होता है सेकरेट्पीज होते हैं बगरब यह आईसीयस का कानून 1860 का बनाता है और विचित्रबाद इसमें है जो दुनिया के कोई देश में नहीं है हिंदुस्तान के सिविल सर्वेंट्स जो होते हैं उनको कॉंस्टिट्यूशनल प्रोटेक्शन है समवैदा प्रोटेक्शन चोंस्टिट्यूशनल प्रोटेक्शन दुनिया के कोई ब्ला तक हिंदुस्त धिन कि अगर कोई अधिकारी ज्यादा समय किसी गाउं में रहेगा लोकल लोगों से दोस्ती कर लेगा वो दोस्ती के चक्कर में अग्रेजों के वकावत हो सकती है इसलिए हो कोई भी ओफीसर को तीन साल ज्यादा ठिक ने रिंगे दे हर तीन साल में ट्रांसफर को हो वही तीन साल के ट्रांसफर की पॉलिसी आज दे इसने है अधिकाली आता है अपना बोलिया बिस्तर खोलता है और उसके बाद काम करना शूरू करता है तब तक ट्रांसफ़र और आजाता है फिर दूसरे गाउं चला जाता है दूसरे गाउं से तीसरे गाउं तीसरे गाउं से चौते गाउं भटकता रहता है जिन्दकी उसकी ट्रांसफर में और पोस्किक में निकल जाती है कहीं इस्टेबल नहीं हो पाता है उसको अपना गुप है कानून पैसा नियम पैसा तो मेरे मत में कही बार ऐसा आता है कि हमने अंग्रेजों को भगाया ये अंग्रेजों की खानून को अगर हम भगा दें या कई बार मेरे दिल में आता है कि यह जितने भी मैनुवल्स हैं जितने भी रूल्स रेगुलेशन की भुक्स हैं सब को एक दिन आग लगा दो सब कच्रा है कुछ काम करें आप और इन सब को जला दो आग लगा दो इनकी कोई जरूरत नहीं है आज की जरूरत के हिसाफ से नहीं नियम बनाओ नहीं कानून बनाओ जो आज की जरूरत है कि आप एको एंड की न कारीशन के सब करदा कानून के समय से आज तक सल लिए है क्योंकि इंग्लेंड में सब वकील काला कोट पहनते हैं, इसलिए इंदोस्तान cache अमीजिस कवको काला कोट. अजिए पूछ अपी इसका क्या मतल्द है puts काला कोट इसलिए पहेंते हैं कि ठंडी कोट और जादा ठंडी वाले देश में पहन ना तो इंदर की हेट को बाहर नहीं पर रहा थैंडना लिख तो अंदर की घर्मी बाहर नहीं आती पाहर से ठंड्ड घंड़् valeur लगाती ज़ह तहीं चूहां पर जतर जो सँलिघन शवर नजिखन करी रखता के बांज क्योंकि कच्चरा वैसे भी है divided गुलामी की कानून है वह गुलामी हमें ह़्तानी ही पढ़एगी आज की जगुनत आज के एसाब से लएक गानून बनाड़े पढ़एगे जो भारतिय परंपरा का संद्रक्षन करें, भारतिय परंपरा को आगे बढाएं, भारतिय ता को आज़ोगा। आप एको कैसा विचित प्रदेश के एक उधारण देता है। आप अगर यहां गाय खड़ी है तरहीं, उसको डंडे से पीटो तो आपको जेल हो जाएगी। गाय को डंडे से पीटो के जेल हो जाएगी। उसको कतल कर दो, कुछ नहीं होने बास। गाय को पीटना जुर्म है लेकिन गाय का खड़ी करना जुर्म नहीं है हमारे डेशन, बड़ा विचित प्रदेश प्रदेश वान है। कटल करके उसका मांस में जो जूर में ही नहीं है इस देश में और इसलिए च्छती सो कटल खाने चल रहे हैं पर देश को पीटोगे तो वो जूर्म है कैसा कैसा विचित्र जूर में इस देश में कोई गधा है और उसका धोबी उसका मालिक है और वो उसके ऊपर कपड़ा लाज कर दे जा रहा है गटड़ी लेके जा रहा है अगर चाहे तो उसका चाला नो सकता उसको जेल लो सकती है क्योंकि गदे के ऊपर उसने बुजा डाल यह नहीं और उस गड़े को कतल कर दो, कोई कानू नो, बड़ा बिच्छी प्रकेशन है। कोई बच्चे ने जन्व नहीं लिया, जन्व लेने के पहरे मारदो तो सिंपल एबॉर्शन है वो, और जन्व लेने के बाद मारदो तो हत्या है और उसमें फांसी की सजार है। माले गर्व में रहते हुए बच्चे को मारदो तो एबॉर्शन है, गर्व के बाहर निकलाया और उसको आपने मारा तो आपको फांसी हो जाएगी 302 का चार जन्व लगे लागते हुए। गर्व में रहता हुआ भी वो जीवित इसान है। तब फांसी नहीं होगी आपको, लेकिन बाहर निकलाया और आपने मार दिया तो फांसी हो जाएगी कैसा मुच्चे को देख देखे। ऐसे कामों है मारदो जाएगी। और ये कानूम की सबसे बड़ी खासियत क्या है। आप कोई कोर्ट में केस लगा दो, वीस बरस के खेले अगर आप जज्ज्मेंट सुन दो तो जो कहूं मैं आदमें तो पहूं है। वीस बरस तक अपील पर अपील पर अपील पर अपील चलती रहेगी। को इस लगाने वाला भी मर गया, जीतने वाला भी मर गया, आरगे वाला भी मर गया। ओके सबी चाड़ों है, चाड़ों है। ऐसा देश है। करका एक जमाना था जब हिद्रों के जमाने करते ते चऩर्ब को परेंरे करेंने युटनार में साथày करो किसकी अब उसके मां को चैने की का अशुटुप्त में सब्सक्राने में स्बावाल उसने इसको काटवा को जिन्रारी और उस्के मांसे इसे जिनल आटें पर दे करें अब आहले हैं केस का फैसला दो मिनिट में हो गया यह था भारत का निया या भारती इता की निया पते थी अब मैं आपसे कहता हूं कि इसी केस को लेकर आप सुप्रीम कोर्ट चलेगा ठीक यही केस दो माताएं हैं एक बच्चा है आप सुप्रीम कोर्ट में केस कर दो मैं आपको गारंटी द और हो सकता है, दोनों माता ही मर जाएं, बच्चा भी बड़ा होके मर जाएं, लेकिन केस चालू रहा है, यह है अंग्रेजों की नियाए पर, नियाए इसमें होता ही नहीं है, आप जानते क्या होता है, कोई भी नियाए अधीश यह नहीं कहता कि मैं नियाए देता हूं, हर न कानूं के आधार पर फैसला करता हूं नियाय नहीं देता हूं नियाय में और फैसले में जमीन आस्मान का फरक है जरूरी नहीं है कि कानूं के आधार पर दिया गया फैसला नियाय पूरिये हो अनियाय पूरिये भी हो सकता हूं अचा नियाय दीश कानूं के आधार पर फैसला नियाह नहीं देता फिर खों नियाहाद देक्ट और जहां वहां कानूंकी आदार पर पंदा जोंको दोनों का नाम बार्द Ły sonra कि काईदा जा रिख कॉंकि वह तो गाहिए कि आदा पर फैस्दे का게 तो भारत में करना यह होगा कि यह कानून आधारित फैसला करने की जो पद्धिती है इसको नियाए आधारित फैसला करने की पद्धिती बनाना पड़ेगा और यह कब बनेगी जब अंग्रेजों के बनाए गए कानून अटाए जाए जाए चौतिस हजार कानून रद किये जाए और आज की जरूरत के हिसाब से नए नियम बनाए जाए जो भारतिये माननेता भारतिये परमपरा और भारतिये संस्कृति से ध्यान रखकर लिये गए हो ना कि इसके बेवातों, तब हमें सुक मिलेगा, शांती मिलेगी, तब हमें चैन मिलेगा, और सुक, शांती, चैन मिला, आपका जीवन आराम से कटेगा, मेरा विलक大 μέorah. यही हमें करना है लोग कहते हैं कि हम बहुत दुखी हैं ठीक हैं आप दुखी हैं मैं भी दुखी हूँ दुख का कारण क्या है दुख का कारण यह व्यवस्था है और हम दुख का कारण डून रहे हमारे अंदर हम नालाईगे हैं हम ने कम्य हैं, हम नकारा हैं, हम अच्छ हो जाये, तो सारा दूप दूर हो जाया, कभी नहीं हो जायँ है व्यवस्ताव से जनीत दुख है आपके अंदर से खोड़ी आया बहुत लोग कहते हैं, हमें दुख दूर करना है, हम ध्यान करेंगे, प्राणायाम करेंगे, योग करेंगे, 20 दिन साधरा में जाएंगे, कितना भी कर लो, दुख दूर हो गाई ने, क्योंकि जो व्यवस्था में से निकला हुआ दुख है, वो आपके ध्यान प्राणायाम सा तो व्यवस्था को बदलो व्यवस्था से भागने में दुख दूर नहीं होगा इस व्यवस्था को बदलतो जिसमें से यह दुख पहला हुआ और मैं यही मानता हूँ इससे बड़ा अध्यात्म दुनिया में कोई नहीं है, जो व्यवस्था जरिक दुख्वों को दूर कर ले, वो सबसे बड़ा अध्यात्मिक अद्मी है, बाकी सब पाकंडी है, कोई अगर मुझे यह कहता है कि मैं 20 दिवस योगासन करता हूँ, कोई क चार महीने का ध्यान लगा, तो सब पाकंडी करते हैं, होई नहीं सकता है, आपकी गली के नीचे पूड़ा कच्रा पड़ा है, सणांद पड़ी हुई है, और आप घर में बेटके साधना कर लेगे, यह कैसे होने वाल है, पूरे समाज में दुरगंदी दुरगंद फैली कहीं प्रष्का चार है, और कोई यह धपोर शन्की कहे, कि मैं तो ध्यान लगाता हूं, मैं तो प्राणायाम करता हूं, वो वपाकंड के दावा पूछ लेता है, न ध्यान लगा सकता है, न प्राणायाम करता है। आविक. सब्सक्राने ये बाहर अंदर भी सुख, बाहर आंदर भी आननद है तब आप ध्यान में जा सकते हैं? तो मैं तो यह सब बाबाओं को बोलता है। बहुत सारे बाबा हैं जो गंडा तावीज मानते हैं हमारे देश में मेरे पास आओ मैं तुम्हें मोक्ष ले जाओगा, आजाओ, मुझे गुरू बना लो, मेरा यह गंदा बनवा लो देते जाओ, घुरू पुरिमा को आते जाओ, और वो कहेंगे देखो माया में नहीं लगना माया बहुत खराब है तुम मुझे दे दो, मैं रख्टू का तुमारी माया को यहां दे दो बुरु रख्षणा में देते जाओ सारी माया में इक एठा बढ़ता हूँ दूसरा स्टेप लख संगठन तीसरा स्टेप रचनाप में काम और चौथा स्टेप संगर्ष उसके बाद पांच में स्टेप पर जाकर व्यवस्ता बढ़ता है तो पहला स्टेप जागरती करिये दूसरा स्टेप संगर्थन बढ़ता है तीसरा स्टेप उसमें से निर्मान का काम करिये और चौता और आखरी स्टेप संगर्श में लग जाएगे पूरी व्यवस्ता बढ़ेगे और ये व्यवस्ता अगर अंग्रेजों के जमाने की हम बदल पाएगे तो मैं मानता हूं कि सच्छी आजादी आएगी और उसी सच्छी आजादी के लिए आप में हम सब मिलकर प्रयास करें यही हमारे लिए अभीष्ट है